अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सबके सब जो हैं बिल्कुल खैरियत से होंगे। आ, मैंने यूट्यूब के ऊपर एक सेकंड चैनल बनाया है जिसके ऊपर मैं एजुकेशनल वीडियोस के अलावा वीडियोस अपलोड करता हूँ। तो अगर आप उस चैनल तक पहुँचना चाहते हैं जिसका नाम वक्कास है तो आपको क्या करना होगा, अपने यूट्यूब सर्च बार में जाना होगा और वहाँ जाकर आप टाइप करेंगे मेरा पूरा नाम Waqas Nasir और आपको ये चैनल नज़र आएगा Waqas Nasir का। इसके ऊपर जाएंगे और पेज को थोड़ा सा नीचे करेंगे तो आपको वक्कास लिखा नज़र आ जाएगा। इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो फाइनली आप पहुँच जाएंगे उस चैनल तक और उन वीडियोज़ तक। बाकी इसके अलावा स्क्रीन के ऊपर आपको अब एक वॉलपेपर नजर आ रहा होगा जिसके अंदर तमाम क्वेश्चंस की टाइमिंग दी गई है, लेकिन मैं प्रेफर ये करूंगा कि आप लोगों को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए और वहां जाके तमाम क्वेश्चंस के जो टाइम कोड है उनकी मदद से उन क्वेश्चंस तक पहुंचिए। और इसके अलावा मेरे चैनल का लिंक जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मौजूद है। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सबके सब जो हैं बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज हम exercise 17.1 जो है उसे स्टार्ट करने जा रहे हैं और हमेशा की तरह आपके पास दो रास्ते हैं। पहला रास्ता तो ये है कि इस वीडियो को यहाँ से ही देखते रहिए। आप पहले मैं कॉन्सेप्ट्स के ऊपर बात करूँगा, ट्रायंगल किसे कहा जाता है, लाइन किसे कहा जाता है, लाइन सेगमेंट क्या होता है, और उसके बाद एक्सरसाइज को सॉल्व करना शुरू करूँगा ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आए। लेकिन अगर आप लोगों को ये चीज़ें पहले से पता है तो वीडियो को आगे करिए और वहाँ पर ले जाइए जहाँ से आप देखना चाहते हैं। तो चलिए सबसे पहले ट्राइंगल के ऊपर बात करते हैं कि ट्रायंगल किसे कहा जाता है। तो ये ट्रायंगल की मुख्तसर सी डेफिनेशन है बेसिक कॉन्सेप्ट बनाने के लिए कि Triangles जो होती हैं ऐसी शेप्स होती हैं जिनकी थ्री साइड्स होती हैं, जैसे मुख्तलिफ किस्म और इनकी मुख्तलिफ किस्म होती है, आ, लेकिन ये सारी की सारी Triangles हैं। तो आपने क्या याद रखना है, जब भी ट्रायंगल, ट्राई मतलब थ्री, एंगल मतलब जाविया या ये जो एंगल नज़र आ रहा है, ज़्यादा डीप जाने की ज़रूरत नहीं है। बस आ, जब भी ट्रायंगल का वर्ड आए आप लोगों के माइंड में एक चीज़ आनी चाहिए, एक ऐसी शक्ल होती है, एक ऐसी शेप होती है आ, जो कि थ्री साइड्स रखती है। जैसे इसमें देख लो आप थ्री साइड्स हैं, इसमें भी, इसमें भी, इसमें भी, इसमें से भी। तो I hope triangle की मुख्तसर से डेफिनेशन बेसिक लेवल पे आप लोगों को समझ में आ गई होगी। तो अब बात करते हैं हम लाइन के ऊपर कि लाइन किसे कहा जाता है और लाइन सेगमेंट जो है वो किसे कहा जाता है। तो लाइन की अगर बात करूँ तो ज्योमेट्री के अंदर लाइन का मतलब होता है एक सीधी लाइन, नो बेंड्स, जो कि मुड़ती नहीं है। आपको ये एक लाइन नज़र भी आ रही है, यानी मुड़ने वाली चीज़ लाइन नहीं होती, लाइन हमेशा स्ट्रेट होती है। और दूसरी खास बात लाइन की क्या होती है कि आ, इसके एंड्स नहीं होती, ये इन्फानाइट होती है दोनों डायरेक्शन पे। एक लाइन के दो दो साइड्स होती हैं, जैसे एक ये साइड है और एक ये साइड है, और ये दोनों साइड से लामहदूद होती है, इनकी कोई हद नहीं होती। ये जो एरो बने होते हैं, इन एरो का मतलब ही ये होता है कि इस साइड पे ये कंटिन्यू है, इन्फानाइट है, बढ़ती जा रही है, इसकी कोई हद नहीं है। तो ये एरो भी इसी चीज़ को शो करता है, ठीक है। तो जबकि लाइन सेगमेंट की बात करें तो ज्योमेट्री में लाइन सेगमेंट का मतलब ये होता है कि the part of line, के लाइन का एक छोटे सा पार्ट अगर ले लें, जैसे ये एक लाइन थी, इस लाइन का एक यानी यहाँ से और यहाँ से मैं कट कर दूँ तो ये एक छोटी सी लाइन आ जाएगी जिसे ए बी का नाम दिया गया। तो या इसके ऊपर भी आप समझ सकते हो कि ये पूरी एक लाइन है और इस लाइन के ऊपर दो डॉट्स डाले हैं, एक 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 पॉइंट का नाम हमने ए रख दिया, दूसरे का नाम बी रख दिया। तो पॉइंट ए से पॉइंट बी तक का जो हिस्सा है इसको बोलेंगे लाइन सेगमेंट। सेगमेंट का मतलब होता ही पार्ट है, हिस्सा है, ठीक है। तो जब भी लाइन सेगमेंट का वर्ड आए तो आपने समझना है कि लाइन का एक हिस्सा जिसके दो एंड्स होते हैं, दो पॉइंट्स होते हैं, जैसे कि यहाँ पे लिखा भी हुआ है, ठीक है। तो इनके नाम कोई से भी कोई से भी रख सकते हो आप, A B C D E F G H, ठीक है। तो कंक्लूजन क्या निकला, लाइन एक ऐसी स्ट्रेट चीज़ होती है जिसके एंड्स नहीं होते, वो लामहदूद होती है। और लाइन सेगमेंट एक लाइन का एक छोटा सा हिस्सा होता है जिसके एंड्स होते हैं और दो एंड होते हैं, ठीक है। तो I hope ये चीज़ भी आप लोगों को समझ में आ गई होगी। तो चलिए एक्सरसाइज की तरफ चलते हैं। तो एक्सरसाइज की तरफ चलूँ तो पहला क्वेश्चन अगर पढ़ें तो क्या लिखा हुआ है, construct triangle A B C in which. आपने एक ट्राइंगल ए बी सी बनानी है जिसके अंदर ये मेजरमेंट्स मौजूद होंगी। आ, थोड़ा सा बताऊं तो कंस्ट्रक्ट का मतलब होता है बनाना, और ये जो निशान आपको नज़र आ रहा है इसको आ, ये एक ट्रायंगल का सिंबल होता है। जहाँ भी ये लिखा हुआ है तो आपने पढ़ना ट्रायंगल होता है इसको, ठीक है। और किसी भी ट्रायंगल के थ्री कॉर्नर्स होते हैं, इसलिए अल्फ़ाबेट्स भी थ्री हैं, क्योंकि एक्चुअली में ये ए बी सी जो है नाम है इन कॉर्नर्स के। तो कंस्ट्रक्ट ट्रायंगल ए बी सी, आपने एक कंस्ट्रक्ट करनी है, बनानी है ट्रायंगल ए बी सी इन विच, जिसके अंदर ये वाली मेजरमेंट्स होंगे। तो I hope question समझ में आ गया। आ, पहले क्वेश्चन को देखें तो आ, इसमें थ्री साइड्स होती है ना, तो ये थ्री साइड्स हैं। तो आ, आप कोई सी भी साइड कहीं पे भी रख सकते हो, नीचे ये साइड भी रख सकते हो, ये साइड भी रख सकते हो। खैर अभी मैं बनाऊंगा तो उसके ऊपर भी समझा दूंगा। इस क्वेश्चन को भी पढ़ना सीख लेते हैं कि क्वेश्चन कैसे पढ़ते हैं। आ, जैसे एम का मतलब होता है मेजरमेंट, ठीक है। और ये जो छोटी सी लाइन डली हुई डली हुई है ए बी के ऊपर, तो जब भी लाइन सेगमेंट को शो करना होता है तो हम इस ए बी के ऊपर एक छोटी सी लाइन ड्रॉ कर देते हैं। इसका मतलब ये होता है कि ये लाइन सेगमेंट ए बी की बात की जा रही है, ठीक है। तो इसको पढ़ते कैसे हैं, measurement line segment A B जो कि कितनी होनी चाहिए, 3.2 सेंटीमीटर होनी चाहिए। इसी तरह जो दूसरी साइड है या जो दूसरी लाइन सेगमेंट है जो कि ट्रायंगल बनाएगी आ, उसकी लेंथ कितनी होनी चाहिए, 4.2 सेंटीमीटर, और यानी बी सी। और तीसरी जो साइड बनेगी सी ए, उसकी लेंथ होनी चाहिए 5.2 सेंटीमीटर, ठीक है। तो चलिए अब मैं बनाता हूँ। तो क्वेश्चन नंबर वन का पार्ट फर्स्ट आप लोगों के सामने है। आ, तीन लाइन सेगमेंट आप लोगों के सामने, इसमें से कोई सा एक जो है आप आ, बेस के तौर पे ले सकते हो, क्योंकि ट्रायंगल में एक बेस होती है, यानी कि ये बेस होती है और बाकी दो लाइनों से मिलके ऊपर ट्रायंगल मुकम्मल होती है, तो बाकी दो ऊपर बन जाती हैं, ठीक है। तो नीचे वाली लाइन को, इसको जो है मैं बेस का नाम से बोल रहा हूँ। तो बेस के तौर पे आप बी सी भी ले सकते हो, आप ए बी भी ले सकते हो, आप सी ए भी ले सकते हो। तो मैं यहाँ पर ए बी को ही बेस के तौर पर लाइन सेगमेंट ले लेता हूँ। तो Line segment A B draw करने के लिए मुझे एक स्केल चाहिए होगा, तो ये आ गया मेरे पास स्केल। स्केल को पेज के मुनासिब जगह पर आप रखिए। रखने के बाद अब आपको एक लाइन ड्रॉ करनी होगी, कितनी, 3.2 सेंटीमीटर ए बी लिखा हुआ है तो 3.2 सेंटीमीटर की। आ, तो ज़ीरो पे एक डॉट डाल लो और 3.2 यानी यहाँ पे एक डॉट डाल लो, इन दोनों डॉट को आपस में मिलाओगे तो आ, यानी प्रॉपर तरीका ये होता है। लेकिन आप ऐसे भी डाल सकते हो आ, कि यहाँ से शुरू की 3.2, आ, यस ये 3.2 हो गई, ठीक है। आ, तो ये एक लाइन सेगमेंट मैंने 3.2 सेंटीमीटर की डाल ली। इसके बाद स्केल को हटा देते हैं। इसके बाद इनके नाम लिख देता हूँ। तो ये मैंने नाम लिख दिया लाइन सेगमेंट्स के ए, बी और 3.2 सेंटीमीटर जैसे कि ऊपर क्वेश्चन में दिया गया। इसके बाद लाइन सेगमेंट बी सी को मैं ड्रॉ करता हूँ। आ, तो बी पॉइंट के ऊपर ही ऑब्वियसली ये ड्रॉ होगा आ, क्योंकि सी पॉइंट तो भी है नहीं। तो बी के ऊपर मुझे लाइन सेगमेंट ड्रॉ करना है 3.2 सेंटीमीटर। तो अब अब मैं डायरेक्ट ऐसे तो ड्रॉ नहीं कर सकता क्योंकि ऐसे तो मैं 4.2 की लाइन लगा तो दूंगा, लेकिन आज जो सी ए वाली लाइन है वो जब इससे मिलेगी तो उसकी लेंथ 5.2 सेंटीमीटर कभी भी नहीं बनेगी। तो इसलिए हम कंपास की मदद से 4.2 सेंटीमीटर लंबी लाइन लगाएंगे। तो चलिए कंपास लेते हैं एक, आ, ये आगे कंपास, और इसको 4.2 सेंटीमीटर खोलने के लिए हमें एक आ, स्केल भी चाहिए होगा, तो स्केल भी ले लेते हैं। ये आ गया स्केल, इसको करते हैं थोड़ा सा नीचे और कंपास को उठा के या प्रकार आप जो भी इससे बोलते हो, 4.2 सेंटीमीटर की हमें लाइन यानी कि ड्रॉ करनी है। तो आ, इसकी नोक जो है ज़ीरो पे रख लो और इस कंपास को 4.2 सेंटीमीटर जितनी खोल लो। तो ये हो गया 4.2 सेंटीमीटर, ठीक है। तो थोड़ी बहुत गलती हो सकती है बिकॉज सॉफ्टवेयर है तो एक्यूरेसी में थोड़ा सा मुझे मसला लग रहा है, लेकिन आप इसको एक्यूरेटली खोलोगे तो सही तरह से फिगर बनेगी, वरना चेक करने वाले को पता चल जाएगा कि ज़बरदस्ती आप लाइनों को आर्क्स को मिला रहे हो, ठीक है। तो ये 4.2 वैसे खुल चुकी है। 4.2 सेंटीमीटर प्रकार को खोलने के बाद फुट्टे को हम हटा सकते हैं। इसको यहाँ से हटाया और इस कंपास को उठा के मैंने बी बी के ऊपर यानी कि लाइन ड्रा करनी है, तो इसकी नोक जो है मैं बी के ऊपर रख लेता हूँ। यस, ये बी के ऊपर आ गए, ठीक है। और इसके बाद इसको थोड़ा सा रोटेट करता हूँ। अब आर्क आपने इतनी लंबी ज़रूर लगानी है, बल्कि काफ़ी लंबी लगा लो और उसके बाद रेजर से रिमूव कर दीजिएगा। तो अगर मैं यहाँ से शुरू करूँ तो इतनी लंबी आर्क लगा लेते हैं हम, ठीक है, ताकि इंटरसेक्ट हो सके दूसरी आर्क। तो इसके बाद आ, प्रकार को सीधा कर लेते हैं और बल्कि हटा ही देते हैं यहाँ से। ये आर्क लगाने के बाद अब मुझे एक और लाइन सेगमेंट ड्रॉ करने हैं 5.2 सेंटीमीटर सी ए, तो ए के ऊपर करेंगे, सी पॉइंट तो अभी है ही नहीं। आ, तो दोबारा से स्केल चाहिए होगा, तो ये आ गया हमारे पास स्केल। इसको करेंगे थोड़ा सा नीचे और इस प्रकार को करेंगे थोड़ा सा सीधा और इसको उठा के इधर लाएंगे और 5.2 सेंटीमीटर खोल लेंगे। तो ज़ीरो पे रखी इसकी नोक, कंपास की, और रखने के बाद 5.2 सेंटीमीटर पर ये आ गया 5.2 सेंटीमीटर। इसके बाद स्केल की ज़रूरत नहीं है, स्केल को हटा देते हैं यहाँ से और इसको ए पॉइंट के ऊपर रखते हैं। ये रख दिया मैंने ए पॉइंट के ऊपर और इसको रोटेट करूँ थोड़ा सा, यहाँ से मैं आर्क लगा सकता हूँ, तो यहाँ से ये आर्क लगी, तो ठीक है। लंबी लंबी आर्क लगाने के फ़ायदा होता है, कहीं ना कहीं इंटरसेक्ट हो जाती हैं तो वो आ, यानी कि पता चल जाता है कौन सा पॉइंट है। इसके बाद आप रेजर की मदद से, क्योंकि पेंसिल से फिगर बना रहे हो तो रेजर की मदद से एक्स्ट्रा को आप रिमूव कर दो, बस इतनी इतनी रहने दो कि चेक करने वाले को आसानी हो, ठीक है। तो इसके बाद इस आर्क को यहाँ से रिमूव कर देते हैं। अब आप क्या करोगे, अब आप स्केल लोगे दोबारा से, ये आ गया स्केल, स्केल को करोगे कुछ इस तरह से रोटेट, और रोटेट करने के बाद इसको रखेंगे यहाँ। ये लाइनें डालनी तो आप I think आसान काम है, ये आता होगा इस तरह। यहाँ से यहाँ पर एक आर्क आप ड्रॉ कर दोगे, सॉरी अभी यहाँ नहीं, ए, ऐसे आ, बल्कि ऐसा करते हैं, इस इसको ऐसे रखते हैं ना, ऐसे आर्क डलती है। तो अब देखिए अब बिल्कुल ठीक है। अब यहाँ पर एक आ, आप लाइन जो है वो ड्रॉ कर लेंगे यहाँ से आ, यहाँ तक, ठीक है, ए यस ये यहाँ तक। आ, इसके बाद स्केल को आप मिटा दोगे या हटा दोगे, सॉरी मिट तो नहीं सकता, ये हटा दिया। इसके बाद एक और आर्क आप लगाओगे स्केल की मदद से, सॉरी स्केल तो मैंने भगा दिया, आ, ये ये दोबारा स्केल आ गया, इसको आप थोड़ा सा रोटेट कर लो। रोटेट करूँ तो ये ये स्केल मैंने सेट कर दिया। स्केल सेट करने के बाद अब जो है एक आर्क, एक सॉरी लाइन जो है, लाइन सेगमेंट आप यहाँ से इसको बी पॉइंट तक, सॉरी ज़्यादा बड़ी लग गई, इसको शुरू से लगाता हूँ, यहाँ से शुरू किया और ये बी पॉइंट तक आपने लगा दिया, ठीक है। इसके बाद स्केल को जो है अब हटा सकते हैं हम, ये हट गया। तो इस तरह से ये एक ट्रायंगल बन गई। यस, तो इधर मैंने सी भी लिख दिया और साथ साथ आ, ये जो बी सी लाइन जैसे कि क्वेश्चन में बताई गई थी वो पॉइंट टू सेंटीमीटर लंबी होनी चाहिए, ये भी मैंने मेंशन कर दिया। और आ, जैसे कि क्वेश्चन में बताया गया था सी ए फाइव पॉइंट टू सेंटीमीटर लंबी होनी चाहिए, वो भी यहाँ पे मैंने मेंशन कर दिया। तो स्केल से आप बाद में आ, नाप के मेजर करके देख भी लीजिएगा कि ये इतनी है, अगर होगी तो आ, ठीक होगी, क्योंकि चेक करने वाला आपका स्केल की मदद से चेक करके सही और गलत कर सकता है, ठीक है। तो चलिए आइए अब इसकी कंस्ट्रक्शन करते हैं और देखते हैं कि उसमें क्या करना होता है और कैसे करना होता है। तो किसी भी आ, फिगर की कंस्ट्रक्शन लिखने के लिए आपको आ, थ्री हेडिंग्स की सूरत में आप डेटा आ, लिखते हो। पहली हेडिंग जैसे कि गिवन, गिवन के अंदर आप क्या लिखते हो, जो भी चीज़ क्वेश्चन की सूरत में आपको दी गई होती है उसको, उस डेटे को आप गिवन के अंदर लिखते हो। उसके बाद आप हेडिंग डालते हो रिक्वायर्ड की, रिक्वायर्ड के अंदर कौन सा डेटा लिखते हो या क्या लिखते हो आप। रिक्वायर्ड के अंदर आप ये लिखते हो जो भी चीज़ आप पूछी गई है क्वेश्चन के अंदर वो चीज़ मेंशन कर देते हो। थर्ड थिंग पे या थर्ड हेडिंग पे कंस्ट्रक्शन की हेडिंग आ जाती है जिसके अंदर आप वो तमाम स्टेप्स लिखते हो जिनसे मिलाकर ये फिगर आपने ड्रॉ की है। तो चलिए गिवन के अंदर आ, जो कि क्वेश्चन दिया गया था आप लोगों को, आ, वही मैंने लिखा है कि three sides A B B C and C A of are triangle A B C, यानी ट्राइंगल ए बी सी की थ्री साइड्स दी गई थी क्वेश्चन की सूरत में, जो कि अगर आपको पीछे एक बार क्वेश्चन दिखा भी देता हूँ, ये देखिए आप लोगों को नजर आ रहा है, ए बी दिया गया था, बी सी दिया गया था और सी ए दिया गया था। तो इसको जो है आ, मैंने पुट कर दिया गिवन के अंदर, और रिक्वायर्ड के अंदर मैंने क्या लिखा, triangle A B C whose sides are given.
यानी कि आपसे एक ट्रायंगल बनाने को कहा गया था जिसकी ये साइड्स थी। आ, तो I hope ये चीज़ भी आसान से थी, समझ में आ गई होगी। अच्छा, एक चीज़ और यहाँ पर जो आ, इस सॉफ्टवेयर में, क्योंकि मुझे समझ नहीं आ रहा था कैसे लाइन डालेंगे, ये जो लिखा हुआ है ना थ्री साइड्स ए बी, आप लोगों को क्वेश्चन के शुरू में मैंने बताया था कि ये ए बी जो है लाइन सेगमेंट है, तो ए बी के ऊपर एक छोटी सी लाइन आप ड्रॉ कर दोगे, ठीक है। तो जिसका मतलब ये हो जाएगा चेक करने वाले को लाइन सेगमेंट की बात की जा रही है। तो ए बी के ऊपर भी छोटी सी लाइन आ जाएगी, बी सी के ऊपर, सी ए के ऊपर, या जहाँ जहाँ साइड्स की बात की जाएगी वहाँ वहाँ आप ऊपर एक लाइन ड्रॉ कर देंगे, ठीक है। तो I hope ये चीज़ अब आप लोगों को याद रहेगी और मुझे बताने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो उसके बाद आ जाता है कंस्ट्रक्शन। कंस्ट्रक्शन के अंदर आ, सबसे पहले इस फिगर को बनाने के लिए आपने क्या किया था, एक line draw a line segment A B, यानी कि यही आपने किया था ना, एक लाइन सेगमेंट ड्रॉ किया था ए बी, यानी सबसे पहले ये ए बी ड्रॉ किया था जो कि कितना था 3.2 सेंटीमीटर, तो वही चीज़ मैंने पॉइंट वन की सूरत में लिख दी। इसी तरह पॉइंट टू के अंदर या सेकंड स्टेप में मैंने क्या किया था, सेकंड स्टेप में with B as a centre, यानी कि इस पे मैंने परकार रखकर या कंपास रखकर आ, ये वाली आर्क ड्रॉ, आर्क किसे कहा जाता है, ये जो ऐसे करके हम लगाते हैं गोलाई के अंदर, कर्व के अंदर होती है, इसको बोलते हैं आर्क। तो सेकंड स्टेप पे मैंने बी पे परकार रख के एक आर्क लगाई थी, तो आ, या बी को सेंटर मान के एक आर्क लगाई थी, जिस आ, जिस पॉइंट के ऊपर आप परकार को या कंपास को रखते हो उसको एज अ सेंटर कंसीडर किया जाता है, ठीक है। तो with B as centre draw an arc of length 4.2 centimetre, तो 4.2 सेंटीमीटर की कंपास खोल के यहाँ पे आर्क लगा दी थी। थर्ड स्टेप पे आपने क्या किया था वो मेंशन कर दिया, with A as a centre draw an arc of length 5.2 centimetre. तो वही काम जो बी पे किया था, उसके बाद थर्ड स्टेप पे मैंने ए पे रख के भी कंपास को 5.2 खोला था और उसके बाद uh, ये वाली आर्क लगा दी थी, ठीक है। और साथ में इसके क्या स्टेटमेंट ऐड कर देंगे, which cuts the first arc at point C, यानी कि यहाँ पे लग के जब कंपास से ये वाली जो आर्क लगाई थी तो इस आर्क ने पिछली आर्क को जहाँ पे कट किया उस जगह को मैंने पॉइंट सी का नाम दे दिया। तो यही चीज़ पॉइंट थ्री के अंदर आप इस तरह से मेंशन कर दोगे। फोर्थ पे आपने क्या किया था, लाइन स्केल की मदद से ज्वाइन कर दी थी इस पॉइंट को, सी पॉइंट को आपने ए पॉइंट से मिला दिया था और बी पॉइंट को सी पॉइंट से मिला दिया था। तो वही चीज़ join C with A and B आप ये लिख दीजिएगा। और लास्ट में वही चीज़ जो रिक्वायर्ड में आपसे पूछी गई थी कि ए बी सी आपने बना, सॉरी ट्रायंगल ए बी सी आपने बनानी है, तो वही चीज़ A B C is required triangle. तो ये ए बी सी वो ट्रायंगल है जो कि आपको क्वेश्चन की सूरत में आ, दी गई थी, वो हमने बना दिया, ठीक है। तो I hope ये पहला पार्ट जो है आप लोगों को समझ में आ गया होगा। मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है इस क्वेश्चन को समझाने की। और आ, यहाँ पे पॉइंट ए जैसे पॉइंट बी मैं नेक्स्ट क्वेश्चन में कोशिश करूँगा इन चीज़ों को ठीक करने की, मेरा अभी हाथ सेट नहीं हुआ इस सॉफ्टवेयर के ऊपर। आप जहाँ पर भी आप यानी कि लाइन ड्रॉ करते हैं तो पॉइंट को पॉइंट से मिलाया करो। जैसे सी की जगह एक पॉइंट डाल दो, बी की जगह एक पॉइंट डाल दो, ए की जगह एक पॉइंट डाल दो, और फिर पॉइंट से पॉइंट मिलाएंगे तो आपकी फिगर सही बनेगी। और, और ये चीज़ दोबारा से बता रहा हूँ, जहाँ पे ये कट करती है वहाँ पे वो आपने पॉइंट डालना है और उस पॉइंट को इनसे मिलाना है, ठीक है। इन चीज़ों में गलती मत करिएगा, वरना आपको लगेगा सवाल सही किया और आपका सवाल गलत हो जाएगा। तो चलिए अगले पार्ट की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन का पार्ट सेकंड आप लोगों के सामने, ये भी बिल्कुल पिछले क्वेश्चन की तरह ही है, इसलिए इसको जल्दी जल्दी सॉल्व कर लेते हैं। तो सबसे पहले इन तीनों में से कोई सी भी आप नीचे ट्रायंगल के लिए बेस बना सकते हैं। तो मैं ए बी को ही पिछले क्वेश्चन की तरह बेस बना लेता हूं। तो मुझे एक स्केल चाहिए होगा, तो ये आ गया स्केल। साथ में लाइन ड्रॉ करने के लिए इसको सबसे पहले तो किसी जगह मुनासिब जगह रखेंगे और उसके बाद एक पेंसिल चाहिए इस लाइन ड्रॉ करने के लिए, तो ये आ गई पेंसिल। तो 4.2 है लाइन सेगमेंट ए बी, तो यहाँ पे एक डॉट डाल लो और डॉट डालने के बाद इसको फोर पॉइंट टू, यस ये 4.2 हो गए, ठीक है। तो 4.2 लाइन हमने ड्रॉ कर ली। ड्रॉ करने के बाद इस स्केल को हटा देते हैं यहाँ से और इस लाइन सेगमेंट का नाम और लेंथ लिख देता हूँ। तो ये मैंने लाइन सेगमेंट ए बी और उसकी लेंथ लिख दी। लिखने के बाद अब क्या करेंगे, लाइन सेगमेंट बी सी जो है 3.9 सेंटीमीटर है, तो बी के ऊपर एक आर्क लगाएंगे 3.9 सेंटीमीटर कंपास को खोलने के बाद। तो एक कंपास चाहिए होगी, तो कंपास भी आ गई। इसको 3.9 सेंटीमीटर खोलने के लिए स्केल चाहिए होगा, तो आ, स्केल भी आ गया। तो ये स्केल आ गया, इसको 3.9 सेंटीमीटर खोलते हैं, तो इसको थोड़ा सा खोलते हैं। खोलने के बाद एक एंड रखते हैं ज़ीरो के ऊपर और दूसरा 3.9, तो ये आ गया हमारा 3.9, ठीक है। उसके बाद स्केल को आप यहाँ से हटा सकते हो और उसके बाद बी पॉइंट के ऊपर आपने एहतियात के साथ, आगे पीछे मत करिएगा, गलत हो जाएगा क्वेश्चन, बार बार बोल रहा हूँ। आप एक आर्क लगा लोगे तो कितनी बड़ी बड़ी सारी आर्क लगा लेते हैं, वरना मिसिंग हो जाएगी और बाद में रिमूव कर देंगे, ठीक है। तो ये एक आर्क हमने बी के ऊपर रखकर लगा ली, ठीक है। कंपास को उठा के इधर से इधर ले आते हैं, इसको सीधा कर लेते हैं क्योंकि अब इसकी ज़रूरत पड़ेगी हमें। आ, तो दोबारा से सी ए पे आर्क लगाने के लिए हमें 3.6 सेंटीमीटर कंपास खोलनी है। तो दोबारा से स्केल लेकर आते हैं, ये आ गया स्केल। 3.6 सेंटीमीटर इसको खोलना है, तो इसको उठा के रखेंगे एक एंड से ज़ीरो के ऊपर और 3.6, तो 5 से एक मिलीमीटर आगे, तो ये 3.6 खुल गया। इसको यहाँ से रिमूव करेंगे और इसको रखेंगे पॉइंट ए के ऊपर। रखने के बाद अब इसको थोड़ा सा रोटेट करेंगे। रोटेट करने के बाद अब यहाँ से आर्क लगा सकते हैं हम, ठीक है।
आ, तो ये आर्क लग गई। इसके बाद इस कंपास को हम हटा सकते हैं और अब हमें स्केल चाहिए होगा। स्केल की मदद से इनको मिला देते हैं हम इन दो, यानी कि ये जो पॉइंट सी बना है इसको मिला देंगे, ठीक है। तो ये आ गया स्केल। स्केल को नीचे करते हैं, मैं इसको सेट कर लेता हूँ। यस, अब बिल्कुल ठीक है। अब पेंसिल लेके हम आ, लाइन ड्रॉ कर सकते हैं। तो एक लाइन इधर से शुरू हुई और ये पॉइंट ए से जाके मैंने मिला दी, ठीक है। तो इसी तरह यहाँ पे लाइन डाल ली। अब बी और सी के दरमियान लाइन डालते हैं तो दोबारा से स्केल को लेकर आएंगे इधर, इसको करेंगे थोड़ा सा रोटेट। रोटेट करने के बाद एडजस्ट करेंगे, मैं कर देता हूँ। तो ये स्केल एडजस्ट कर दिया मैंने। उसके बाद ये पेंसिल लेके आप यहाँ पर ऐसे एक और लाइन ड्रॉ कर देंगे जिसको अब बी से मिला देंगे और उसके बाद इस स्केल का काम ख़त्म। काम ख़त्म होने के बाद आप क्या करेंगे, ये जो फालतू बड़ी बड़ी लाइनें हैं जैसे कि रेज़र लेके इसको यहाँ से ये मिटा देना, यहाँ से भी थोड़ी सी मिटा देना, यहाँ से भी थोड़ी सी मिटा देना, यहाँ से भी, और एक अच्छी फिगर निकाल लेना, ठीक है। आ, उसके बाद इस पॉइंट का नाम लिख देता हूँ यहाँ पर और इनकी जो लेंथ है वो भी साथ में लिख देता हूँ। तो फाइनली ये मैंने नाम दे दिया पॉइंट सी का और साथ में लेंथ भी लिख दी सी ए जो 3.6 सेंटीमीटर था, तो आप आ, यहाँ पे 3.6 सेंटीमीटर लिख दिया और यहाँ पे ये बी सी 3.9 सेंटीमीटर था तो बी सी 3.9 सेंटीमीटर लिख दिया। तो इस तरह से ये ट्रायंगल भी हमारी बन चुकी है। तो चलिए अब इसका रिटर्न वर्क की तरफ चलते हैं। तो पार्ट सेकंड की कंस्ट्रक्शन बिल्कुल आ, पिछले क्वेश्चन की तरह ही है, बस इसमें थोड़ा सा नंबर्स का ही फ़र्क है, बाकी कुछ फ़र्क नहीं है। सबसे पहले गिवन की हेडिंग डालेंगे और गिवन में हमें थ्री साइड्स दी गई हैं और ट्रायंगल यानी कि उसकी बनानी है तो वही लिख दिया three sides A B, B C and C A of our triangle A B C. ये दिया गया था। रिक्वायर्ड में हमने क्या मालूम करना है क्वेश्चन के according, are triangle A B C, हमने एक ट्राइंगल ए बी सी बनानी है जिसकी साइड दी गई है, ठीक है। और कंस्ट्रक्शन में सबसे पहले हमने क्या किया था, draw a line segment A B, यहाँ पे आप लाइन सेगमेंट ऊपर डाल लीजिएगा, ठीक है। इस क्वेश्चन में भी मैं बता रहा हूँ, सॉफ्टवेयर में डालने नहीं आ रहे, that's why कि ऐसे ही छोड़ दिया, मैंने सोचा बता दूंगा। तो फोर पॉइंट टू सेंटीमीटर लंबी ये लाइन डली। उसके बाद with B as centre draw an arc of length 3.9 centimetre. उसके बाद हमने ऐसे ही किया था, कंपास को बी पे रखा था और खोलने के बाद 3.9 सेंटीमीटर की ये आर्क लगा दी थी, ठीक है। आ, उसके बाद हम थर्ड पॉइंट पे हमने क्या किया था, ए को सेंटर माना था और थ्री पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर की कंपास खोली थी, उसके बाद एक आर्क लगाई थी। तो वही चीज़ लिखा हुआ है, with A as a centre draw an arc of length 3.6 centimetre which cuts the first arc at point C, जो कि पहले लगाई जाने वाली आर्क को जिस जगह काटती है उस जगह को सी नाम दे दिया। तो इसलिए लिखा हुआ है कि जो ये ए वाली आर्क है ये सी पॉइंट पर दूसरे आ, पहले वाली आर्क को काटती है, ठीक है। और उसके बाद आ, हमने क्या किया था, सी पॉइंट को ए पॉइंट और बी पॉइंट से मिला दिया था, तो इसलिए लिख दिया join C with A and B. और फाइनली इस तरह की फिर ट्रायंगल जो कि पूछा गया था हमसे वो हमने बना दी, तो कंक्लूजन में आपने ये लिख दिया A B C is required triangle. तो I hope second part भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो क्वेश्चन नंबर वन का पार्ट थ्री आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है। ये क्वेश्चन पिछले दोनों पार्ट से थोड़ा सा मुख्तलिफ है। क्या मुख्तलिफ बात है कि ट्रायंगल की थ्री साइड्स होती हैं, आ, तो उन थ्री साइड्स में से इस क्वेश्चन के अंदर एक साइड जो है वो 60 डिग्री के एंगल की होगी, जो कि अभी तक आपने इस किस्म का क्वेश्चन नहीं किया था। तो ये भी आसान है, ज़्यादा मुख्तलिफ बात है नहीं, क्वेश्चन करूँगा तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहले हम ट्रायंगल की बेस बनाते हैं। बेस आप ए बी को भी रख सकते हो और बी सी को भी रख सकते हो, लेकिन हम क्योंकि ए बी के हिसाब से ही चल रहे हैं तो ए बी को ही यहाँ पर नीचे रख लेते हैं। तो बेस बनाने के लिए ट्रायंगल की मुझे एक स्केल चाहिए होगा। आ, स्केल आ गया ये हमारे पास। इसके बाद पेंसिल चाहिए होगी, इसको थोड़ा सा सेट कर लेता हूँ। आ, तो ये आ गई हमारे पास पेंसिल। और कितनी लाइन ड्रॉ करनी है, फोर पॉइंट एट सेंटीमीटर लंबी लाइन ड्रॉ करनी है। तो आ, ये ज़ीरो से शुरू किया मैंने और 4.8 तक पहुंचाना है, तो आ, ये 4.8 तक पहुंच गया, ठीक है। आ, उसके बाद स्केल को अब रिमूव कर देते हैं और यहाँ पे इन पॉइंट्स के नाम लिख देता हूँ और मेजरमेंट लिख देता हूँ। तो ये मैंने पॉइंट ए, पॉइंट बी और जैसे कि लेंथ दी गई थी 4.8 सेंटीमीटर उसको मेंशन कर दिया। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, आ, इसके बाद क्वेश्चन में देखें तो आ, एंगल बी हमने बनाना है 60 डिग्री का। आ, तो ये पॉइंट बी है हमारे पास और यहाँ पर 60 डिग्री का एंगल बना देंगे। तो I hope angle बनाना आता भी होगा, अगर नहीं भी आता तो आज आप लोगों को आ, वो भी पता चल जाएगा। तो एंगल बनाने के लिए 60 का क्या करेंगे, कंपास लेंगे, कंपास को थोड़ा सा खोलेंगे और इसका रुख बदल लेते हैं। और खोलने के बाद क्या करेंगे, एक एंड जो है इसका जिस पॉइंट पर आपने एंगल कंस्ट्रक्ट करना है उसके ऊपर ये नोक रख देंगे, ठीक है। नोक रखने के बाद अगला स्टेप क्या होगा, आप इस कंपास को अंदाजन थोड़ा सा ओपन कर लेंगे। कितना ओपन करेंगे, हाफ से थोड़ा कम कर लो, क्योंकि इतना करोगे आ, तो इतनी लंबी आर्क लगेगी और चेक करने वाला कहेगा ये क्या है। तो आपने इतनी इतना कंपास को खोलना है कि आ, वो चेक करने वाला आसानी से चेक भी कर ले और बुरा भी ना लगे। यानी इतना भी खोलूँगा तो अब आप देखिए चेक करने वाले को बहुत मुश्किल होगी, जबकि हमारे पास अच्छी खासी जगह है तो इतना भी नहीं खोलते अंदाज़न से। I hope दोनों चीज़ें मैंने आपको बता दी ताकि आप अंदाजे से खोल सको। तो हम अगर इसको इतना खोलें तो एक अच्छी फिगर बन जाएगी। आ, तो इतना खोलने के बाद अहम बात आपको क्या याद रखनी है 60 के एंगल बनाते वक्त कि जब एक बार आप कंपास को ओपन कर लोगे तो उसके बाद कंपास को आपने ऐसे ऐसे या हिलाना नहीं है, क्योंकि अगर हिला दिया आ, तो आपकी जो एंगल है वो गलत हो जाएगा जब आप डी से चेक करोगे। तो इसलिए let's suppose मैंने इतना ओपन कर लिया, इतना ओपन करने के बाद आप कंपास को या प्रकार को अच्छे से टाइट कर दोगे। टाइट करने के बाद फिर हम एक आर्क लगाएंगे ऐसे करके, ऐसे आर्क लगाने के बाद जो है इस कंपास को ऊपर ले जाते हैं, इसको बिना हिलाए, मैं अगेन से कह रहा हूँ हिला दोगे तो क्वेश्चन गलत हो जाएगा। हिल बिना हिलाए आप इसकी नोक को अब इस जगह रखोगे जहाँ पे ये आर्क जो है लाइन सेगमेंट से मिल रही है। तो ये मैंने इधर रख दी, ठीक है। चेक भी कर लेना बेशक, जब कंपास उठा लेते हो तो चेक करके फिर आप इधर रखोगे तो वो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा, आपको शॉर्ट ही होगी कि हाँ मेरा क्वेश्चन ठीक है। तो ये मैंने निब रख दी। निब रखने के बाद इसको थोड़ा सा रोटेट करो और इधर एक आर्क लगेगी, अब मैं लगा देता हूँ। तो यहाँ पे करके एक आर्क मैंने लगा दी। अब जो है मेरे पास आ, ये एंगल जो है ऐसे एक लाइन ड्रा करूँगा तो यहाँ से यहाँ तक का जो एंगल है वो सिक्सटी डिग्री का है। तो चलिए कंपास को हटा देते हैं, इसकी अब ज़रूरत नहीं है। अब हमें एक स्केल चाहिए लाइन ड्रॉ करने के लिए, तो ये आ गया स्केल। इसको थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं, जगह कम है, और इसको अब करेंगे रोटेट। ये हो गया रोटेट। रोटेट होने के बाद यहाँ पे अब मैं इसको सेट कर लेता हूँ। तो ये कर लिया स्केल मैंने सेट। सेट करने के बाद अब जो है एक मैं ऐसे रे लगा दूंगा, यहाँ से थोड़ा सा ऊंचा लगा लेते हैं ताकि गलती ना हो, ठीक है। तो let's suppose ये ज़्यादा ऊंची हो गई, आ, थोड़ी सी कम कर लेता हूँ, फिगर से ज़्यादा ही बड़ी लगेगी। कोई भी चीज़ ज़्यादा बड़ी लगे तो भी बुरी होती है, ज़्यादा छोटी हो तो भी बुरी होती है। तो ऐसे करके हटा लेंगे। अब आप लोगों के माइंड में आ रहा होगा कि सर रे का वर्ड आपने इस्तेमाल किया, तो जो भी एंगल होता है एंगल को आप रे बना के मेंशन करोगे। रे का मतलब क्या, एक लाइन ड्रॉ करके ऐसे एरो डाल दोगे। आ, अगर बताऊं तो ऐसे करके ऐसे, ठीक है, आप लोगों ने बनाए भी होंगे, तो इसको रे बोलते हैं। तो जो भी एंगल बनेगा आप रे से मेंशन कर दोगे। अब हम क्या करेंगे, 60 का एंगल तो हमारे पास बन गया। अब हमारे पास यानी ये हमने बेस रख ली, ये हमने एंगल बना दिया बी सी, तो बी पॉइंट तो ये है, सी पॉइंट कौन सा होगा, तो ए बी ये है, तो सी यहाँ पे पॉइंट आएगा। तो सी पॉइंट के हिसाब से क्या बात जहन में आ रही है कि बी सी का जो डिस्टेंस है, फासला है, वो 3.7 सेंटीमीटर होना चाहिए। तो यहाँ पे अगर सी बनेगा तो उसका यहाँ तक फासला 3.7 सेंटीमीटर होना चाहिए। तो चलिए 3.7 सेंटीमीटर का फासला आप यानी कि उस उतनी लाइन ड्रॉ करने के लिए आप क्या करेंगे, दोबारा से एक स्केल ले लेंगे। आ, ये आ गया स्केल। स्केल लेने के बाद इसको थोड़ा सा नीचे करते हैं और अब दोबारा से हमें कंपास लेनी होगी। तो ये आ गई हमारे पास कंपास। कंपास आने के बाद 3.7 सेंटीमीटर की लंबी लाइन लगानी है, तो इसको थोड़ा सा ओपन कर लेते हैं और एक नोक जो है मैं इसकी रख दूंगा ज़ीरो के ऊपर ठीक है, और यस ये बिल्कुल ज़ीरो के ऊपर है और 3.7 सेंटीमीटर इसे ओपन कर लूँगा। तो ये हो गया फाइव सिक्स सेवन, ठीक है, ये 3.7 सेंटीमीटर है। इसके बाद स्केल को मैं हटा दूंगा यहाँ से। स्केल को हटाने के बाद इस कंपास को हिलाए बिना, हिल गई तो गलत हो जाएगा, इधर रखूँगा और क्योंकि सी पॉइंट का बी से थ्री पॉइंट सेवन सेंटीमीटर का फासला होना चाहिए, तो इधर एक आर्क लगा लूँगा या इस रे को कट कर दूंगा। तो ये मैंने यहाँ पर कट कर दी। कट करने के बाद अब इसका कोई काम नहीं है, इसको रिमूव कर दो या प्रकार को हटा लो। अब यहाँ से यहाँ तक का फासला तो 3.7 सेंटीमीटर हो गया। आ, तो अब यानी कि ए बी का फासला तो सॉरी ए सी का फासला ऑटोमेटिकली जब ये इतना है तो इसको जब यहाँ से यहाँ तक ही मिलाएंगे ट्रायंगल बनाने के लिए तो इस तरह से फिगर बन जाएगी। आ, तो एक स्केल लेते हैं, दोबारा से स्केल आ गया, इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं और इसको थोड़ा सा रोटेट करते हैं। रोटेट करने के बाद इधर रखेंगे और इसको सेट कर लेता हूँ। तो ये स्केल सेट हो गया। सेट होने के बाद ए को आप इस पॉइंट से मिला दोगे, ठीक है। आ, तो इस तरह से हमारी ये ट्रायंगल मुकम्मल हो चुकी है। तो अब मैं नाम लिख देता हूँ और मेजरमेंट्स लिख देता हूँ। तो ये मैंने नाम लिख दिया आप पॉइंट सी, और सी लिखने के बाद जो है मेजरमेंट भी लिख दी कि 3.7 सेंटीमीटर लंबी होनी चाहिए। तो बाद में आप डी की मदद से एंगल भी चेक कर लीजिएगा, इनकी लेंथ भी चेक कर लीजिएगा और फिर तसल्ली कर लीजिएगा कि क्वेश्चन मैंने बिल्कुल ठीक किया है। तो ये 60 का एंगल है तो यहाँ भी 60 डिग्री लिख देता हूँ। तो ये मैंने 60 भी लिख दिया ताकि पता चले चेक करने वाले को 60 डिग्री का एंगल बनाया है। 60 के ऊपर आप पेंसिल से आ, मैं डाल देता हूँ यहाँ पर आ, छोटा सा ऐसे दायरा डाल देना, ठीक है, आ, जैसे आ, यहाँ पे डाला हुआ है, ठीक है। तो I hope ये क्वेश्चन की फिगर जो है आपको बनाना आ गई होगी। तो चलिए अब इसका रिटर्न वर्क करते हैं। तो इस फिगर की अगर रिटर्न वर्क की बात करें तो कंस्ट्रक्शन में सबसे पहले हम गिवन लिखते हैं हेडिंग में। गिवन में क्या लिखेंगे जो कि क्वेश्चन में बताया गया था। क्वेश्चन में आ, दो साइड्स दी गई थी, आ, तो मैंने लिख दिया two sides, line segment A B, line segment B C and one angle दिया गया था, measurement angle B of a triangle A B C, ठीक है। तो आप ट्राइंगल भी लिख सकते हो और उसकी जगह ये सिंबल भी इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। आ, तो गिवन के अंदर आ, ये चीज़ दी गई थी तो वो लिख दी। रिक्वायर्ड में हमें आ, क्या आ, क्या पूछा गया हमसे कि आपने एक ट्रायंगल बनानी थी, तो a triangle A B C is required, तो ये मैंने जो पूछा था वो मेंशन कर दिया। कंस्ट्रक्शन में पहला स्टेप क्या था, हमने line segment A B draw किया था 4.8 सेंटीमीटर का, तो यहाँ पर लिख दिया draw a line segment A B is equal to 4.8 centimetre. उसके बाद हमने क्या किया था, angle B sorry point B के ऊपर हमने 60 का एंगल बनाया था, तो यहाँ पे मेंशन कर दिया on line segment A B, line segment A B के ऊपर we make an angle of 60 degree at point B, तो वही चीज़ मैंने मेंशन कर दी। उसके बाद हमने क्या किया था, कंपास की मदद से 3.7 सेंटीमीटर लंबी कंपास खोली थी और आ, खोलने के बाद ये आर्क लगाई थी और बेसिकली किया क्या कि ये जो आर्म आ, ये जो रे है इस रे को हमने कट कर दिया किस जगह पर, सेंटीमीटर के फासले पर। तो वही चीज़ अगर रिटर्न में आ, कैसे लिखी हुई है कि कट बी सी, आपने बेसिकली बी और सी को कट किया आ, किस डिस्टेंस पे, 3.7 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे, तो यही लिखा हुआ है cut B C is equal to 3.7 centimetre on the terminal arm of angle B, यानी ये एंगल बी का टर्मिनल आर्म। अब एक चीज़ टर्मिनल आर्म किसे कहा जाता है, आ, ये जो रे होती है, ये जो रे है जो कि एंगल जिससे बन रहा है इसे टर्मिनल आर्म बोला जाता है। जैसे अगर इस रे को मैं इधर कर दूंगा तो 30 का बन जाएगा, इधर कर दूंगा तो 90 का बन जाएगा। तो टर्मिनल आर्म एक ऐसी रे होती है जो जिसकी मदद से आर्म वाज़े होता है या आर सॉरी आर्म वाज़े एंगल वाज़े होता है या एंगल बन पाता है। और टर्मिनल आर्म हमेशा आ, ये एक्स एक्सिस के साथ मिलकर एंगल बनाता है, ठीक है। तो I hope बस आप ये भी समझ सकते हैं कि ये जो एंगल बना रहा है इसे टर्मिनल आर्म कहा जाता है। तो यही चीज़ मैंने मेंशन कर दी। दोबारा से पढ़ देता हूँ, cut B C 3.7 centimetre on terminal arm of angle B. इसके बाद हमने क्या किया था, सी को ए से मिला दिया था, तो यहाँ पे लिखा है join C with A, C को ए के साथ मिलाया और बदले में we obtain required triangle A B C, बदले में हमें जो एंगल ट्राइंगल चाहिए थी आ, वो हमें मिल गई। तो I hope ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। तो क्वेश्चन नंबर वन का पार्ट फोर आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है। ये क्वेश्चन बिल्कुल पिछले क्वेश्चन की तरह ही है, इसलिए आ, इसमें ज़्यादा समझाने की जरूरत पड़ेगी नहीं, बस जस्ट बना के दिखाऊंगा फिगर तो सारी बातें समझ में आप लोगों को आ जाएंगी। आ, तो सबसे पहले ट्रायंगल बनाने के लिए बेस बेस में ए बी को कंसिडर कर लेता हूँ। तो लाइन सेगमेंट ए बी डालने के लिए मैं क्या करूँगा, इस स्केल को सही जगह पे पेज के सेट कर लूँगा और उसके बाद एक पेंसिल लेने के बाद थ्री सेंटीमीटर लंबी लाइन ड्रॉ कर लूँगा। तो ये यहाँ से शुरू हुई और यहाँ थ्री सेंटीमीटर कंप्लीट हो गया। इसके बाद आ, इस स्केल को रिमूव कर देते हैं यहाँ से और इनके नाम लिख लेता हूँ इस लाइन सेगमेंट का। तो ये मैंने नाम लिख लिया ए बी और लेंथ भी लिख ली लाइन सेगमेंट ए बी की। उसके बाद हम क्या करेंगे, एंगल ए के ऊपर 45 डिग्री डिग्री का एंगल बना देंगे। आ, तो चलिए एंगल बनाते हैं 45 डिग्री का। तो एंगल बनाने के लिए मुझे कंपास चाहिए होगी, तो ये आ गई कंपास। कंपास की मदद से एंगल बनाएंगे तो इसको थोड़ा सा ओपन कर लेंगे और इसकी एक कॉर्नर जो है या कोना जो है या नोक जो है वो पॉइंट ए पे रख लेंगे, क्योंकि पॉइंट ए पे बनानी है। उसके बाद इसको मुनासिब हद तक खोलेंगे। खोलने के बाद आप आ, इसको छेड़ेंगे नहीं, लॉक कर लेंगे आ, इस कंपास को, आ, क्योंकि अगर हिल गया या थोड़ा इधर उधर हो गया तो आपका क्वेश्चन गलत हो जाएगा, आपका एंगल सही नहीं बनेगा। तो मुनासिब से खोलने के बाद जो है अब हम एक आर्क लगा लेंगे, ऐसे करके ये हमारी लग गई आर्क। और इस आर्क के बाद अगेन से प्रकार हिलनी नहीं चाहिए आप लोगों की। और अब हम क्या करेंगे, 45 का हमने बनाना है ना, तो 45 होता है 90 का हाफ 45 होता है। तो पहले हम 90 का एंगल बना लेते हैं और उसका हाफ करेंगे तो 45 बन जाएगा। तो 90 का एंगल बनाने के लिए आप क्या करेंगे, आ, ये आर्क लगाने के बाद इसको आप यहाँ पे रखिए। यहाँ पे रखने के बाद एक आर्क अब दोबारा लगेगी, तो मैं यहाँ पे लगा देता हूँ। ये आर्क एक दोबारा लग गई, ठीक है। ये 60 का एंगल बन गया, आ, लेकिन हमें 45 का बनाना है। तो अब इसके बाद बिना हिलाए प्रकार को, यानी वो आगे पीछे नहीं होनी चाहिए। अब आप लगा देंगे। एक्चुअली मुझे प्रकार पकड़ने मुश्किल हो रही है, इसको इसका रुख बदलते हैं, यहाँ पे करते हैं और इसके बाद यहाँ पे रखते हैं। यहाँ पे रखने के बाद आ, इसका ये रुख बदल देते हैं। अब मैं इजीली लगा सकता हूँ। आ, तो ये आर्क एक यहाँ पे लग गए, ठीक है। आ, यानी आसान सी बात है। आ, पहले आपने यहाँ से इधर आर्क लगाई, ठीक है, ये नज़र आ रहा है आप लोग को, थोड़ा सा ऊपर है, यस। आ, इधर आर्क लगाई, इधर आर्क लगाने के बाद दोबारा से बिना आ, खोले इस प्रकार को बिना हिलाए, यानी कि इधर आर्क लगाई, ये दो आर्क लग गई। अब जैसे इधर आर्क लगाई तो एक आर्क आप इसको थोड़ा सा ऊपर भी लगा दें, क्योंकि 90 का बनाना है हमने, तो यहाँ पे एक आर्क ऐसे आ जाएगी, ठीक है। उसके बाद अब हम क्या करेंगे, इसको दोबारा से पकड़ेंगे, अब इस पे रखेंगे। इस पे रखने के बाद आ, मैं इसका रुख बदल लेता हूँ, ऐसे कर लेता हूँ ताकि पकड़ने में आसानी हो। और इसके बाद आ, ये देखिए, सॉरी, यस, अब बिल्कुल सही है। तो एक आर्क यहाँ से पकड़ के यहाँ पे लगा देंगे, ठीक है। और ये आर्क लग गई। इसके बाद इस प्रकार को साइड पे कर देंगे क्योंकि अब इसकी ज़रूरत नहीं है। और एक स्केल लेके सीधी एक लाइन ड्रॉ कर देंगे। तो ये आ गया स्केल, इसको करूँगा मैं सीधा, तो ये हो गया बिल्कुल 90 के एंगल पे सीधा। और उसके बाद इसको रखूँगा यहाँ पर, मैं इसको सेट कर लेता हूँ। तो ये आ गई पेंसिल, और पेंसिल की मदद से ऐसे डॉटेड डॉटेड लाइन लगा देंगे ऊपर, ठीक है। डॉटेड लाइन इसलिए लगाई because ये हमारा वो एंगल नहीं है जो हमने आप बना कर दिखाना था, ठीक है। ये हेल्पिंग एंगल है तो इसलिए इसको डॉटेड से मेंशन कर दिया, और इसलिए इसको यहाँ से रिमूव कर देते हैं। अब रिमूव करने के बाद नाइन्टी का एंगल हमारा बन चुका है। अब आ, ये 90 हो गया, ये ज़ीरो हो गया, 90 और ज़ीरो का हाफ 45 होता है। तो दोबारा से हमें कंपास चाहिए, तो ये आ गई हमारी कंपास। कंपास आने के बाद अब हम क्या करेंगे, आ, इस कंपास को उठा के रखेंगे इधर, ठीक है, और इसको मुनासिब खोल लेंगे। कितना खोलेंगे आप, आधे से, ये जो आर्क है इसमें हाफ से ज़्यादा खोल लेंगे, ठीक है। तो ये I think इतना सही रहेगा। आ, ये थोड़ा सा और कर लेते हैं तो आ, इतना काफ़ी रहेगा, ठीक है। यानी बस हाफ से ज़्यादा खोल लो, और यानी ये जो आर्क है इससे हाफ से ज़्यादा। अब खोलने के बाद आ, एक आर्क अब लगाएंगे इधर ऐसे, ठीक है। एक आर्क ये हो गई, और उसके बाद आ, बिना हिलाए इसको यहाँ रखेंगे यहाँ पर, और यहाँ पर ज़ीरो पर रखने के बाद इसको थोड़ा रोटेट करते हैं और एक आर्क अब लग जाएगी यहाँ पर, ठीक है। तो ये जो अब एंगल बना है ये 45 का बना है। इसके बाद आ, हम इस आ, कंपास को हटा सकते हैं यहाँ से। हटाने के बाद अब मैं दोबारा से एक लाइन ड्रॉ करूँगा, दोबारा से स्केल चाहिए तो ये आ गया स्केल, इसको किया थोड़ा सा नीचे, यहाँ से करूँगा रोटेट, फुट्टा थोड़ा बड़ा है इसको कर देते हैं छोटा, और अब इसको मैं आ, सेट कर लेता हूँ। तो ये स्केल सेट हो गया और पेंसिल की मदद से अब एक रे लगा देंगे। रे इसलिए लगाएंगे क्योंकि आ, अब हम इसी एंगल को एंगल को रे से रिप्रेजेंट करते हैं। तो रे लगने के बाद स्केल की अब हमें ज़रूरत नहीं है, इसको यहाँ से रिमूव कर देते हैं। तो ये हमारा 45 का एंगल आ गया। अब क्वेश्चन के according A point, B point, C point यहाँ कहीं पर आएगा और ऊपर क्वेश्चन में ए सी की लेंथ भी दी गई है पिछले क्वेश्चन की तरह। तो ए सी कितना होना चाहिए, 3.2 सेंटीमीटर का। तो आप क्या करेंगे, 3.2 सेंटीमीटर की यहाँ पे आर्क लगा लेंगे। तो दोबारा से स्केल चाहिए होगा, ये आ गया स्केल 3.2 सेंटीमीटर की। अब कंपास खोलेंगे तो दोबारा से कंपास लेते हैं, ये आ गई कंपास और 3.2 सेंटीमीटर इसे ओपन कर लेंगे, थोड़ा खोल लेते हैं। ये खुल गई और ये ज़ीरो पे आ गया थ्री पॉइंट टू, तो ये आ गया 3.2, ठीक है। आ, उसके बाद इस स्केल को अब कर देंगे रिमूव और इस कंपास को यहाँ पे ए पॉइंट ए पे रखा। ए पे रखने के बाद जो है अब यहाँ पे एक आर्क लगा देंगे। ये जो आर्क से क्या होगा कि डिस्टेंस हमारा आ, हो गया कि यहाँ से यहाँ तक का फासला 3.2 सेंटीमीटर है। इसके बाद इस आ, कंपास को हटा देंगे। हटाने के बाद स्केल लेंगे और स्केल की मदद से यहाँ इस पॉइंट को इस पॉइंट से मिला देंगे। तो स्केल ले लेते हैं, ये आ गया हमारा स्केल और स्केल को करूँगा थोड़ा छोटा और इसको करूँगा रोटेट और अब जो है एक लाइन में लगा दूंगा। स्केल को सेट कर लेता हूँ मैं। यस, तो स्केल ये सेट हो चुका। सेट होने के बाद अब मैं यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ कर दूंगा और इस पॉइंट को इस पॉइंट से मिला दूंगा, ठीक है। तो इस तरह से हमारी रिक्वायर्ड ट्रायंगल बन गई जो कि हमने बनानी थी। अब मैं इधर सी पॉइंट लिख देता हूँ और इसकी लेंथ जो हमने ये वाली लगाई है इसकी लेंथ लिख देता हूँ। तो ये पॉइंट सी मैंने लिख दिया और ये लेंथ 3.2 सेंटीमीटर थी, ए सी वो भी मैं, मैंने मेंशन कर दिया। अब 45 डिग्री यहाँ पे एंगल लिख देता हूँ। तो ये लिख दिया 45 डिग्री के लिए मैं छोटा सा निशान डाल देता हूँ, ये 45 डिग्री एंगल हो गया। तो I hope figure बनाना आप लोगों को आ गई होगी। अब चलते हैं इसके रिटन वर्क की तरफ। तो रिटन वर्क इस फिगर का क्या होगा, रिटन वर्क में आ, या कंस्ट्रक्शन में हम सबसे पहले गिवन की हेडिंग डालते हैं। गिवन में जो चीज़ क्वेश्चन में दी गई है उसको मेंशन करते हैं। तो गिवन में हमें दो साइड्स दी गई थी, ए बी और ए सी, और एक एंगल दिया गया था मेजरमेंट एंगल ए, तो वो मैंने लिख दिया। उसके बाद रिक्वायर्ड की हेडिंग डालते हैं। रिक्वायर्ड मतलब जो हमसे पूछा गया था, तो हमसे ट्रायंगल बनाने को कहा गया था, तो our triangle A B C is required, तो ये मैंने रिक्वायर्ड में डाल दिया। उसके बाद कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्शन मतलब वो स्टेप्स जो कि आपने इस्तेमाल किए इस फिगर को बनाने के लिए। तो सबसे पहले एक line segment A B draw किया था, तो लिख दिया draw a line segment A B is equal to three centimetre. उसके बाद हमने क्या किया था, लाइन सेगमेंट ए बी के ऊपर हमने एक 45 डिग्री का एंगल बनाया था पॉइंट ए के ऊपर, तो वही चीज़ लिख दी on line segment A B we make an angle of 45 degree at point A. और उसके बाद हमने क्या किया था, उसके बाद आ, इस टर्मिनल साइड को, टर्मिनल साइड कौन सी होती है, जो एंगल को शो कर रही होती है वो टर्मिनल साइड होती है। तो इस टर्मिनल साइड की लेंथ मुकर्रर की 3.2 सेंटीमीटर, क्योंकि क्वेश्चन में दी गई थी। तो यहाँ पर इसको कैसे लिखा, कट ए सी, यानी ए सी इतनी लंबी थी रे, इसको कट किया और 3.2 सेंटीमीटर पर on terminal side of angle A, तो वही चीज़ लिख दी। उसके बाद सी को बी से मिलाया, तो join C with B, so our required triangle A B C is obtained. तो I hope ये क्वेश्चन भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो क्वेश्चन नंबर वन का पार्ट फाइव आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है। इस क्वेश्चन को भी पिछले क्वेश्चन की तरह सॉल्व करेंगे, बस इधर जो है एक पॉइंट के ऊपर आपको 75 का एंगल बनाना पड़ेगा, बाकी सेम वैसे ही है। तो चलिए बनाकर देखते हैं कि आ, कैसे ट्रायंगल ड्रॉ करेंगे। तो सबसे पहले हमें ट्रायंगल की बेस बनानी होती है। तो बेस बनाने के लिए ये आ गया हमारे पास स्केल, इसको मुनासिब जगह जगह पर आप रखिए। और उसके बाद हमें चाहिए होगा एक अदद पेंसिल। तो ये आ गई हमारे पास पेंसिल। इधर ए बी तो नहीं है, इधर बी सी है और सी ए है। तो आप बी सी को, यानी हमें नीचे वो रखना होता है जिस यानी वो लाइन सेगमेंट रखनी होती है जिसके ऊपर जिसके एक एंड पे हम एंगल बना सकें। तो बी सी भी रख सकते हो आप, सी ए भी रख सकते हो, तो हम बी सी ही रख लेते हैं। आ, तो यहाँ बी सी कितना है, 4.2 सेंटीमीटर। आ, तो ज़ीरो से अब हम लाइन ड्रॉ करेंगे 4.2 सेंटीमीटर पे, ये 4.2 सेंटीमीटर हो गई, ठीक है। इसके बाद स्केल को हम हटा देंगे। हटाने के बाद इधर ए, इधर बी सी और लेंथ लिख लेता हूं मैं। तो ये मैंने नाम लिख लिए बी सी और लेंथ। इसके बाद हम क्या करेंगे, सी पॉइंट पर जो कि ये वाला है, इसके ऊपर 75 का एंगल बनाएंगे। अब सवाल ये पैदा होता है आ, 75 का एंगल बनेगा कैसे। तो 75 जो होता है नाइन्टी और 60 के दरमियान में 75 आता है। तो हम क्या करेंगे, 90 का और 60 का आ, की 90 और 60 के एंगल की मदद से 75 का बना लेंगे। कैसे, मैं आपको बना के दिखाता हूँ। तो सबसे पहले हमें सिक्सटी और 90 आ, को वाज़े करना होगा सेवेंटी फाइव बनाने के लिए। तो आ, चलिए 90 का पहले बनाते हैं। तो कंपास आ गई है, कंपास की मदद से 90 का एंगल बनाना I hope कि अब आप लोगों को आ गया होगा, इसलिए आ, इसको जल्दी सी बनाने की कोशिश करते हैं। आ, इसको उठा के यहाँ पे रखा और रखने के बाद इसको थोड़ा सा और थोड़ा सा खोल लेते हैं। इसके बाद जो है एक आर्क लगा देंगे ऐसे, ये लग गई हमारी आर्क। और उसके बाद अब हम क्या करेंगे, आ, उसके बाद नाइन्टी का एंगल बनाने के लिए आ, इस कंपास को उठा के बिना हिलाए, हिलानी नहीं है, बार बार बोलता हूँ हर क्वेश्चन यानी हर पार्ट के अंदर तो इसके बाद अब हम इसको थोड़ा सा ऐसे रोटेट करके और ऐसे एक आर्क लगा लेंगे तो ये हमारे पास 60 का एंगल बन गया, ठीक है। और इसके बाद इस कंपास को उठा के इसी पे रखेंगे, ठीक है। और उसके बाद दोबारा से थोड़ा सा रोटेट करेंगे तो अब जो आर्क लगेगी ये हमारा 120 का एंगल बन गया, ठीक है। और इसको 90 का बनाने के लिए इसको थोड़ा सा ऊपर भी लगा लेते हैं, यहाँ पे भी आर्क एक लगा देते हैं। और इसके बाद जो है अब हम क्या करेंगे, इसको उठा के दोबारा इस पे रखते हैं। इस पे रखने के बाद थोड़ा सा बल्कि ऐसे ही लगा देते हैं, आ, यहाँ पे ऐसे करेंगे और अब हमारे पास ये 90 का एंगल बन गया। इस कंपास को हटा देते हैं, स्केल लेकर आते हैं। तो ये आ गया हमारे पास स्केल। इसको थोड़ा सा छोटा किया, इसको थोड़ा सा रोटेट करके ऐसे किया और उसके बाद ऐसे करके अब हम स्ट्रेट डॉटेड लाइन लगा देंगे। डॉटेड क्यों लगाएंगे? क्योंकि हमने 75 का एंगल बनाना है। तो ये मैंने एक डॉटेड सीधी लाइन ड्रॉ कर दी जो कि 90 के एंगल को शो कर रही है। इसके बाद इस स्केल को हम यहाँ से हटा देंगे। अब 75 का कैसे बनेगा, ये जो पॉइंट है यानी इस वाली आर्क के ऊपर आ, ये पॉइंट जो है, यानी चाहे वो पॉइंट यहाँ पे लूँ, चाहे यहाँ पे लूँ, चाहे यहाँ पे लूँ, चाहे यहाँ पे लूँ, ये ये सारा जो है 90 के एंगल को ही शो कर रहा है। तो लेकिन इस आर्क के हिसाब से हम 75 का बनाएंगे तो आ, इस आर्क के ऊपर ये वाला पॉइंट जहाँ पे कर्सर है ये 90 का आ, एंगल शो कर, कर रहा है और ये वाला पॉइंट है जहाँ पे ये वाली आर्क लगी हुई है ये 60 का पॉइंट शो कर रहा है, यानी 60 का एंगल इस वाले पे बन रहा है। तो 60 और 90 के दरमियान में 75 होता है। तो अब आर्क को सॉरी कंपास को एक बार यहाँ पे रखूँगा और एक बार यहाँ पे रखूँगा और 75 का बना लूँगा। कैसे, अब मैं आपको बना के दिखाता हूँ। तो ये आ गई हमारी कंपास। कंपास आने के बाद इसका रुख बदल लेते हैं क्योंकि इस साइड पे हमने एंगल ड्रॉ करना है 75 का। तो एक बार इसकी नोक रखेंगे हम 90 के पॉइंट पे, ठीक है। और 90 के पॉइंट पे रखने के बाद एक आर्क लगा देंगे बड़ी सारी, फालतू आप मिटा दीजिएगा। तो let's suppose थोड़ा सा और कर लेता हूँ, मेरे ख्याल यहाँ बनेगा क्योंकि 60 सिक्सटी और 90 के दरमियान में तो इधर कर करके कहीं बनेगा, तो इधर ही आर्क लगा लेते हैं। तो एक आर्क मैंने यहाँ पे ड्रॉ कर दी और दूसरी आर्क जो है आ, उठा के अब मैं इधर कंपास रखूँगा 60 के एंगल पे और एक लगा लूँगा मैं इधर, ठीक है। आ, ये देखो ये कट हो गया, ठीक है। आ, तो अब इन दोनों के दरमियान में जो आ, जहाँ पे इंटरसेक्ट कर रही हैं दोनों आर्क इस पॉइंट पे ये 75 का है। तो अब स्केल की मदद से एक लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ। तो ये आ गया हमारा स्केल। इसको करेंगे थोड़ा सा छोटा और इसको करेंगे रोटेट। रोटेट करने के बाद लाएंगे इधर। अब मैं इसको सेट कर लेता हूँ। तो ये कर लिया स्केल मैंने सेट। इसके बाद जो है एक सीधी आ, रे जो है इधर ड्रॉ कर देंगे। थोड़ी ज़्यादा बड़ी हो गई, छोटी करनी चाहिए। आ, ऐसे कर लेते हैं इतनी, ठीक है। तो ये एक रे बन गई। इसके बाद स्केल को हटा देंगे। तो ये जो अब एंगल आपका बना है, कहाँ से कहाँ तक, आ, इस जगह से आ, इस जगह तक, यानी ये जो रेड कलर से शो किया है ये 75 का एंगल है, ठीक है। ऐसे करके हम इसको एरो से भी मेंशन कर देते हैं, ठीक है, लेकिन इसकी ज़रूरत नहीं है, चेक करने वाले को पता चल जाएगा। आप डी की मदद से चेक कर लेना कि ये 75 का बना है या नहीं बना, ठीक है। आ, मैंने तो चेक कर लिया। उसके बाद जो है अब हम क्या करेंगे, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये सी है पिछले क्वेश्चन की तरह, ए पॉइंट कहाँ पे होगा, ए पॉइंट तो इधर कहीं करके कहीं पे होगा, तो आ, सी और ए की लेंथ 3.5 सेंटीमीटर होनी चाहिए। तो दोबारा से, से स्केल ले आते हैं और इसको करते हैं थोड़ा सा नीचे, नीचे करने के बाद आ, इधर कर लेते हैं। आ, अब हमें चाहिए होगी कंपास, तो ये आ गई हमारी कंपास और 3.5 सेंटीमीटर है, तो इसको थोड़ा सा खोल लेते हैं। 3.5 ये आ गया हमारा 0, ठीक है, और 3.5 ये हो गया हमारा 3.5, ठीक है। इसके बाद इस स्केल को कर देते हैं रिमूव, कंपास को करते हैं नीचे और इस सी पॉइंट पर रखते हैं क्योंकि सी और ए की लेंथ जो है वो 3.5 सेंटीमीटर है, तो ये कहीं इधर आ, इसको कट कर रही है, ठीक है। तो मैं इसको आ, ऐसे करके इधर एक आर्क लगा दूंगा। इस ये ये जो ये आर्क शो कर रही है कि लेंथ जो है 3.5 सेंटीमीटर यहाँ पे बनती है। अब स्केल की मदद से इस बी पॉइंट को इससे मिला दूंगा और हमारी ट्रायंगल बन जाएगी। तो दोबारा से स्केल चाहिए होगा, तो ये आ गया स्केल, इसको करते हैं थोड़ा सा छोटा, थोड़ा सा करते हैं नीचे और इसको करते हैं रोटेट। रोटेट करने के बाद इसको मैं सेट कर लेता हूँ। तो ये स्केल मैंने सेट कर लिया। इसके बाद एक एक लाइन जो है इधर से ड्रॉ करेंगे और इसके साथ मिला देंगे और ये मिल गया, ठीक है। और इसके बाद स्केल को हटा देंगे और इस तरह से ये हमारी ट्रायंगल बन चुकी है। आप इस रे को थोड़ा सा लंबा भी कर सकते हो आ, या बिल्कुल आ, यहाँ पे ख़त्म भी अक्सर कर देते हैं, लेकिन थोड़ा सा लंबा करना ज़रूरी है क्योंकि रे है ना, एंगल को मेंशन कर रहा है। तो I hope समझ में आ गया होगा। अब इसका लेंथ लिख देता हूँ इन दोनों की और इधर पॉइंट लिख देता हूँ, ये कौन सा पॉइंट है। तो ये मैंने पॉइंट ए भी लिख दिया और लेंथ की जगह आप भी मार्कर से लिख लीजिएगा ताकि थोड़ा सा अलग अलग हो। आ, तो 3.5 सेंटीमीटर थी सी ए, तो आप देख सकते हो 3.5 सेंटीमीटर सी ए हो गया। इसके बाद यहाँ पे 75 डिग्री लिख लेते हैं। तो ये लिख लिया मैंने यहाँ पर 75, इसके ऊपर डिग्री के लिए छोटा सा निशान भी डाल देते हैं। तो इस तरह से अब फाइनली ये मुकम्मल हो चुकी है। तो चलिए रिटन वर्क की तरफ चलते हैं। तो रिटन वर्क में सबसे पहले हेडिंग हम गिवन की डालते हैं, उसके अंदर हम क्या डेटा लिखते हैं, जो भी क्वेश्चन में दिया गया होता है वो चीज़ लिखते हैं। तो क्वेश्चन में दो साइड्स और एक एंगल दिया गया था ट्रायंगल बनाने के लिए, तो इसीलिए लिख दिया टू साइड्स B C C A and one angle measurement angle C of triangle A B C, ठीक है। उसके बाद रिक्वायर्ड में जो चीज़ पूछी गई है, ट्रायंगल बनाने को कहा गया है, तो वही लिख दिया, our triangle A B C is required. Construction में स्टेप्स डालते हैं पिछले क्वेश्चन की तरह, ये कुछ बदलाव नहीं है, बस आ, ये लाइन सेगमेंट के नाम बदल जाते हैं, लेंथ बदल जाती है, बाकी सेम स्ट्रक्चर है, ठीक है। आ, तो सबसे पहले एक लाइन सेगमेंट बी सी ड्रॉ की थी तो 4.2 सेंटीमीटर की लिख दी। उसके बाद बी सी लाइन सेगमेंट के ऊपर सी पॉइंट पर हमने 75 डिग्री का एंगल बनाया, तो वही चीज़ यहाँ पे लिख दिया, on B C we make an angle of 75 degree at point C. उसके बाद हमने आर्क की मदद से कट लगाया और 3.5 सेंटीमीटर का सी ए यानी कि लाइन सेगमेंट बनाया, और किस जगह बनाया, टर्मिनल साइड एंगल सी के ऊपर बनाया, तो ये चीज़ आ गई। फिर सी को हमने ए से मिला दिया था तो वो चीज़ मेंशन कर दी, और पांचवें स्टेप में so our required triangle A B C is obtained. तो जो ट्रायंगल हमें रिक्वायर्ड थी, हमें हासिल करनी थी, वो ऑब्टेन मतलब हासिल कर चुके हैं हम। तो I hope construction भी इसकी समझ में आ गई होगी। तो क्वेश्चन नंबर वन का पार्ट सिक्स आप लोगों के सामने। ये क्वेश्चन पिछले सारे क्वेश्चन से थोड़ा सा मुख्तलिफ है। मुख्तलिफ बात क्या है कि इस इसमें एक तो बेस है और दो जो साइड्स हैं वो दोनों की दोनों एंगल दी एंगल की सूरत में दी गई हैं, एक थर्टी का एंगल, एक वन हंड्रेड फाइव का एंगल। तो आसान सा है, बस एंगल बनाने पड़ेंगे। आ, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, सबसे पहले हमें आ, बेस बेस बनाने के लिए ट्रायंगल की स्केल चाहिए होगा। तो ये आ गया हमारे पास स्केल। स्केल को पेज के मुनासिब जगह पर आप रखो। रखने के बाद आ, एक पेंसिल पकड़ो। पेंसिल पकड़ने के बाद 2.5 सेंटीमीटर लंबी आ, हम एक आ, लाइन सेगमेंट ड्रॉ करेंगे। तो ज़ीरो से शुरू करते हैं और सॉरी ज़्यादा बड़ी हो गई, शुरू से लगाते हैं। ज़ीरो से ये शुरू हुई और 2.5, यस ये 2.5 हो गया, ठीक है। तो 2.5 ए बी हमने लगा लिया। अब इस स्केल को हम यहाँ से हटा देंगे और आ, नाम लिख लेता हूँ यहाँ पे ए, यहाँ पे बी, यहाँ पे 2.5 सेंटीमीटर। तो ये मैंने ए बी और उसकी लेंथ लिख दी लाइन सेगमेंट ए बी की। आ, अब इसके बाद हम पॉइंट ए के ऊपर 30 डिग्री का एंगल बनाएंगे। एंगल बनाने के लिए हमें कंपास चाहिए होगी। आ, तो ये आ गई कंपास। कंपास को रखेंगे, थोड़ा सा खोल के रख लेते हैं। इसको रखेंगे पॉइंट ए पे 30 का बनाना है तो इसको थोड़ा सा आप खोल लो मुनासिब हद तक, आ, इतना I think काफ़ी है, ठीक है। और खोलने के बाद अब हम क्या करेंगे, एक आर्क लगा लेते हैं। तो यहाँ से पकड़ के ये ऐसे हमने एक आर्क लगा ली, ठीक है। अब आर्क लगाने के बाद क्या करेंगे आप, इसके बाद अब 30 का एंगल बनाना आना चाहिए आप लोगों को। आ, जब भी हम आ, कंपास को इधर से पकड़ के जब इधर आर्क लगाते हैं तो 60 डिग्री का एंगल बनता है। तो आप आ, अपनी कंपास को, अपनी प्रकार को यहाँ से लॉक कर दीजिए, इसको लेफ्ट राइट करके हिलाइएगा मत। और उसके बाद इस एंड पे, यानी कि 30 का एंगल इधर नहीं बनाना, हमने ट्रायंगल बनानी है ना, इसलिए इधर बनाएंगे।
तो इसलिए इसका एक कॉर्नर कंपास का इधर रख देंगे। इधर रखने के बाद इसको करेंगे थोड़ा सा रोटेट। रोटेट करने के बाद यस इधर लग रहा है, वैसे इसका मैं ये रुख भी बदल सकता हूँ, रुख बदलें तो यस ऐसे अब आप लोगों को सही नज़र आएगा। तो ये लग गई हमारी आर्क। अब ये एंगल बना है 60 का, ठीक है। इधर रख के जब मैं इधर ड्रा करूँगा इतनी तो वो 120 का, लेकिन 120 की हमें ज़रूरत यहाँ पर नहीं है। तो ये 60 का बन गया। अब 60 का हाफ जो होता है वो 30 होता है। तो अब मैं क्या करूँगा, इस इस कंपास की मदद से आ, इसका रुख बदल लेता हूँ। ये सी बदल लिया इसका रुख, इसको थोड़ा सा ऊपर करता हूँ। अब मैं इधर इधर करके एक आर्क लगाऊंगा। यहाँ पे हम ऐसे करके लगा देते हैं, ठीक है। और एक आर्क यहाँ पे लग गई। इस कंपास को उठा के अब इधर रखेंगे और ये कॉर्नर पे रख दिया 60 के एंगल पे, यानी ये पॉइंट 60 को शो कर रहा है, ये 0 को शो कर रहा है, इनका हाफ अब हम कर रहे हैं। तो अब इसके बाद इसको थोड़ा सा रोटेट करते हैं। रोटेट करने के बाद अब एक और आर्क लगाते हैं। तो ये लग गई हमारी आर्क। अब जो एंगल बना हमारे पास वो बना 30 का। तो इसको हटा देते हैं यहाँ से कंपास को, तो ये हट गई। इसके बाद हमें चाहिए होगा स्केल, तो ये आ गया स्केल। इसको करते हैं थोड़ा सा छोटा क्योंकि काफ़ी बड़ा है, और करते हैं रोटेट। इसको करता हूँ यहाँ पर सेट, और मैं सेट कर लेता हूँ इसको। और इधर जो है एक लंबी सी आप रे लगा लीजिएगा। लंबी लगाने का मकसद क्या है? लंबी लगा, लगाने का मकसद ये है कि जब बी के ऊपर एंगल बनेगा तो वो इधर आके कहीं ना कहीं इंटरसेक्ट होगा। आ, तो वो इंटरसेक्ट कहीं ऐसा ना हो कि ये आपकी पहले वाली रे छोटी पड़ जाए फिर लंबी करनी पड़े, तो वो अच्छा नहीं लगता। लंबी को आप मिटा के छोटा कर सकते हो, वो आ, फिर भी चल जाता है, ठीक है। तो इसलिए थोड़ी लंबी लगाइएगा आप। उसके बाद इस स्केल को अब हम हटा देंगे। हटाने के बाद जो एंगल हमारे पास आया, जिसको अगर मैं वाज़े करूँ आ, तो ये कलर चेंज करके मैं वाज़े करूँ तो ये एंगल हमारे पास 30 डिग्री का है। तो पॉइंट ए पे 30 डिग्री का एंगल बन गया। अब पॉइंट बी पे जो है मैं बनाऊंगा 105 का, जो कि बहुत आसान है। आ, आप 120 का एंगल बनाओगे, 120 के बाद फिर 90 का बनाओगे, और 120 और 90 के दरमियान जो होता है 105 बनता है। तो आप यूँ भी कह सकते हो कि 90 और 120 का हाफ 105 होता है। तो 120 और 90 की मदद से बनेगा। तो चलिए बनाते हैं, आसान सी बात है। तो सबसे पहले इधर पॉइंट बी पे 90 का एंगल बनाते हैं। तो 90 का एंगल बनाने के लिए हमें एक कंपास चाहिए, तो ये आ गई कंपास। और कंपास आने के बाद इसको रखेंगे बी पॉइंट पे, क्योंकि बी पॉइंट पे बनाना है। और इसको ये रखा बिल्कुल मिड में, अंदाजे से थोड़ा खोल लीजिए। ये मैंने इतना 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 I think turn करके देखते हैं। आ, इसको इधर, हाँ यस इतना काफ़ी है, खिचड़ी नहीं बन रही। तो इतना खोलने के बाद अब हम क्या करेंगे, अब हम एक आर्क लगा लेते हैं। तो ये लग गई हमारी आर्क, ठीक है।
आर्क लगाने के बाद अब हम क्या करेंगे, अब हम वन ट्वेंटी का एंगल बनाना था ना हमने, आ, तो इस कंपास को तो नीचे से ऊपर लेकर आते हैं पहले, ये आ गई ऊपर, इसको सीधा करना पड़ेगा, तो ये कर ली सीधी। और इधर 120 का बनाने के लिए क्या होगा, आप इधर से भी लगा सकते हो लेकिन इधर नीचे हो सकता है, यानी यहाँ पे नहीं रख सकते हैं, यानी क्योंकि इधर लाइन नहीं है ना इसलिए मुश्किल है, इसलिए 120 का बनाने के लिए आप इधर से बनाना शुरू कर दीजिए, क्योंकि इधर से जब मैं आर्क लगाऊंगा इधर तो 60 हो जाएगा, फिर 60 पे लग के लगाऊंगा इधर तो 120 हो जाएगा। तो इस तरह आप बिल्कुल एक्यूरेट बनेगा। इधर रख के भी बना सकते हो लेकिन फिर अगेन से वो बात के नीचे ऊपर हो सकता है इधर। आ, तो इसी प्रकार को बिना खोले बिना यानी हिलाए जुलाए आप, आप एहतियात के साथ, क्योंकि छोटी आपके में सॉफ्टवेयर पे तो फिर भी आसान है लेकिन पेज पे मुश्किल होगा क्योंकि लेंथ लाइन सेगमेंट की कम है, तो ध्यान से करिएगा। तो एक नोक यहाँ पर रख ली और उसके बाद बिना हिलाए प्रकार को यानी बिना इसको मूवमेंट चेंज नहीं करनी बस, आ, तो यहाँ पे एक आर्क लगा ली और यहाँ पे आर्क लगाने के बाद ये 60 का बना, 60 पे ऊपर आर्क यानी कि नोक को रखेंगे प्रकार की और उसके बाद इसको थोड़ा सा रोटेट करते हैं और रोटेट करने के बाद एक आर्क लगा लेते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो ये 120 का एंगल की आर्क है जो कि अभी लगी है। तो अब हम 90 का एंगल बनाएंगे तो इसी लेंथ के साथ हम बना लेते हैं 90 का एंगल। तो एक आर्क इधर भी लगा देते हैं, ठीक है, और इधर से फिर इस कंपास को उठाते हैं, इसका रुख बदल देते हैं ताकि नज़र आए आप लोगों को, और ऐसे कर लेते हैं और एक आर्क लगा लेंगे हम इधर, ठीक है। तो ये तो इस लाइन के ऊपर ही मिल गया, लेकिन आप लोगों को नज़र आ रहा होगा। मैं एक, आप ऐसा करिएगा इधर एक पॉइंट डाल दीजिएगा, ठीक है, और उस पॉइंट्स के टुवर्ड्स ऊपर एक लाइन खींच दीजिएगा। तो चलिए स्केल लेते हैं, स्केल लेके 90 का एंगल ड्रॉ करते हैं। तो पहले तो इस इस कंपास को हटाना होगा, ये कंपास हट गई, आ, आया स्केल। स्केल आने के बाद इसको किया थोड़ा छोटा, इसको रोटेट करके किया बिल्कुल सीधा, और इसको अब एडजस्ट करते हैं, यहाँ पे मैं कर देता हूँ। तो स्केल एडजस्ट मैंने कर दिया। इसके बाद अब ये डॉटेड लाइन को ऊपर खींच दो, ये शो कर रही है कि 90 का एंगल है। इसके बाद आ, स्केल को हटा देते हैं, तो ये गया स्केल हट। अब जो है आ, ये पॉइंट जो है मेरा जहाँ पे कर्सर है 90 है, ये जो है वो 120 है। अब कंपास को मुनासिब खोल के आ, इधर रखेंगे और आर्क लगाएंगे, फिर इधर रखेंगे आर्क लगाएंगे, तो 105 का एंगल बन जाएगा। तो चलिए कंपास लेकर आते हैं। तो ये आ गई हमारी कंपास, इसको मुनासिब खोल लिया और 90 के डिग्री पे एक बार यहाँ पे रख लेते हैं। अब प्रकार को I think आ, इतना काफ़ी, बल्कि थोड़ा और खोलते हैं ताकि खिचड़ी जो है वो ना बने। तो ये एक आर्क जो है वो लग गए यहाँ पे, ठीक है। तो 90 पे रख दिया। अब 90 के बाद दोबारा कंपास को उठा के रखेंगे 120 पे, ठीक है। ये 120 है और 120 पे रखने के बाद अब दोबारा से आर्क लगाएंगे, पर कार आपकी हिलनी नहीं चाहिए। थोड़ा सा रोटेट कर लेते हैं इसको। आ, यस, ये इधर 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 इंटरसेक्ट कर रही है, तो इसको मैं यहाँ से पकड़ता हूँ और ये देखें इधर ये इंटरसेक्ट हो गया। उसके बाद अब कंपास को आप हटा सकते हो। तो इसके बाद इसको देते हैं हटा, और हटाने के बाद स्केल लेकर आते हैं। तो ये आ गया हमारा स्केल। इसको नीचे करते हैं, इसको छोटा करते हैं, इसको वर्टिकल करते हैं और इसको यहाँ पे रखता हूँ और रखने के बाद इसको सेट कर लेता हूँ मैं। तो ये स्केल सेट कर लिया। सेट करने के बाद अब एक रे लगा दूंगा मैं यहाँ पर और इसके बाद इस स्केल को हटा देता हूँ। अगर इसको हटाऊँ तो अब आप देख सकते हो ये वाली आर्क जिस पे कर्सर है ये है 105 की, ठीक है। आप स्केल की मदद से मेजर भी कर लीजिएगा। ज़्यादा खिचड़ी है नहीं, I hope step wise देखें तो बिल्कुल आसान सी बात है। आ, तो अब हमारी जो ट्राई एंगल है वो कौन सी है, अगर एक बार आप लोगों को बताऊं तो ट्राई एंगल हमारी बनी एक तो ये वाली लाइन यहाँ तक, ठीक है, और दूसरी लाइन यहाँ से यहाँ तक और तीसरी यहाँ से यहाँ तक। तो ये हमारी वो रिक्वायर्ड ट्रायंगल थी जो कि हमने दो एंगल की मदद से बनाई। यहाँ पे दो एरो इसलिए हैं क्योंकि एंगल्स थे वो। तो I hope अब इसको मैं हटा देता हूँ तो क्योंकि आप लोगों को नज़र तो आगे होगा। तो आप छोटा छोटा करके इधर लिख दीजिएगा 105 मैं लिख देता हूँ। तो ये इधर लिख दिया मैंने 30 और इधर लिख दिया 105। इसके ऊपर डिग्री का छोटा सा निशान डाल दिया, इसके ऊपर जगह नहीं है, आप थोड़ा छोटा छोटा करके यहाँ पे लिख सकते हैं 30 डिग्री और 105 डिग्री। मेरे सॉफ्टवेयर में इससे छोटा फॉन्ट हो नहीं सकता। तो इस तरह से। और एक चीज़ भूल गया मैं, इधर नाम लिख देता हूँ सी। तो ये मैंने नाम सी लिख दिया। तो ट्रायंगल ए बी सी, एक तरफ 30 डिग्री बनानी थी तो एंगल ए 30 डिग्री, एक तरफ 105 बनाना था तो एंगल बी जो है 105 का बन गया, और ये जो दोनों जहाँ पर मिले इस पॉइंट, इसको सी पॉइंट रख दिया। तो चलिए अब इसके रिटन वर्क की तरफ चलते हैं। तो रिटन वर्क में सबसे पहले हम गिवन की हेडिंग डालते हैं। तो गिवन में आप लिख दोगे वन साइड, यानी कि एक साइड दी गई थी one side A B and two angles दिए गए थे, measurement angle A and measurement angle B are given. इसके अलावा थोड़ा डिटेल में लिखना चाहूँ, मेरे पास जगह कम थी, तो आप ऐसे भी लिख सकते हो कि वन साइड, एक साइड दी गई थी इस फिगर में, A B line segment is equal to 2.5 centimetre. इसके आगे इसी तरह मेजरमेंट एंगल ए के आगे इक्वल का साइन डाल दो और फिर लिख दो 30 डिग्री, और बी के आगे इक्वल का साइन डाल दो और फिर लिख दो 105 डिग्री। और बाकी आ, ये कंस्ट्रक्शन जो है, ये रिटन वर्क जो है, आप बुक के एग्जाम्पल्स को भी फॉलो करके वहाँ से भी लिख सकते हो, ज़रूरी नहीं कि मेरा ही लिखो, मुझे जो ठीक लगा मैंने वो लिख दिया। तो बहरहाल इस क्वेश्चन में रिक्वायर्ड और कंस्ट्रक्शन के अंदर मैंने वही डेटा लिखा है जो आपकी बुक के अंदर जिस पैटर्न से लिखा हुआ था, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को आसानी हो। तो बुक के मुताबिक रिक्वायर्ड में क्या लिखते हैं, are to construct a triangle A B C using data. तो सही बात है, कंस्ट्रक्ट का मतलब बनाना, तो हमने ट्राइंगल ए बी सी बनानी है गिवन दिए गए डेटे को इस्तेमाल करने के बाद। तो कंस्ट्रक्शन में सबसे पहले लाइन सेगमेंट ए बी बनाया हमने 2.5 सेंटीमीटर का, तो लिख दिया draw a line segment A B is equal to 2.5 centimetre. उसके बाद हमने एंगल थर्टी का एंगल बनाया पॉइंट ए पर, तो वही चीज़ मेंशन कर दी at the end point A of line segment A B. ये लाइन सेगमेंट ए बी है, इसका एक एंड पॉइंट है ए और उसके ऊपर हमने मेक बनाया मेजरमेंट एंगल ए थर्टी डिग्री का। ठीक इसी तरह बी के ऊपर at the end point B of line segment A B make measurement angle B is equal to one hundred five degree. तो इधर बस वैसे ही है बिल्कुल, सिर्फ 105 का चेंज आया। और उसके बाद ये दोनों टर्मिनल साइड जिस जगह पे मिली थी उसको सी का नाम दे दिया था, तो वही चीज़ लिख दी the terminal sides of these two angles meet at C. और उसके बाद then A B C is a required triangle, तो सिंबल डाल दो, ट्राइंगल लिख दो, आपकी मर्जी है। तो इस तरह से ट्राइंगल हमारे पास बन गई जो हमें दी गई थी बनाने के लिए। तो I hope ये क्वेश्चन भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो क्वेश्चन नंबर वन का पार्ट सेवन आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है। ये क्वेश्चन भी पिछले क्वेश्चन की तरह बस इधर एंगल बदल दिए गए हैं। तो आ, सबसे पहले ट्रायंगल बनाने के लिए हमें आ, बेस बनानी पड़ेगी ट्रायंगल की। तो लाइन सेगमेंट ऊपर 3.6 सेंटीमीटर आ, दिया गया ए बी की सूरत में, तो आ, हम इसको पेज के किसी मुनासिब जगह पर रख लेते हैं। लेट्स सपोज इसे यहाँ पर रख लेते हैं, ठीक है। और उसके बाद हमें पेंसिल चाहिए होगी, तो ये आ गई पेंसिल। पेंसिल के बाद 3.6 सेंटीमीटर लंबी लाइन लगानी है, तो ये हो गया 3.6, ठीक है। उसके बाद स्केल को हटा देते हैं, तो ये स्केल हट गया। उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे ए बी और 3.6 सेंटीमीटर लिख देता हूँ। तो ये मैंने पॉइंट ए बी और लेंथ लिख दी। इसके बाद पॉइंट ए पे 75 डिग्री का एंगल बनाएंगे। आ, तो 75 डिग्री का एंगल भी बनाना आसान है बिकॉज 90 और 60 का हाफ जो होता है 75 होता है। तो हमें 90 का एंगल चाहिए और 60 का चाहिए। तो चलिए 90 का बनाते हैं। 90 का बनाने के लिए हमें क्या चाहिए, सबसे पहले हमें चाहिए होगी कंपास। तो ये आ गई हमारी कंपास। इस कंपास को उठा के रखेंगे इधर। इधर रखने के बाद जो है इस, इसको थोड़ा सा ओपन कर लेंगे। ये मुनासिब हद तक खोलने के बाद इसे अच्छे से लॉक कर लोगे आप, और लॉक करने के बाद जो है अब एक आर्क आप लगा देंगे। तो ये लग गई एक आर्क, ठीक है। उसके बाद आप क्या करेंगे, इस इस कंपास को दोबारा से उठाएंगे। उठाने के बाद इधर रखेंगे। यस, ये मैंने सेट कर दी। और उसके बाद इसको यहाँ पे एक आर्क लगा लेंगे, ठीक है। तो या इसका रुख बदल देता हूँ ताकि आसानी हो आर्क लगाने में और आप लोगों को देखने में भी आसानी हो। तो यस, अब इधर आर्क लगा लेंगे। तो ये एक आर्क लग गई इधर और साथ में इसको उठाएंगे दोबारा से और 60 के एंगल पर रखेंगे। 60 के एंगल पर रखने के बाद जो है आ, अब यहाँ पे एक आर्क लगेगी, तो ये 120 का हो गया और साथ में 90 का एंगल बनाने के लिए इधर भी एक आर्क लगा देते हैं। तो इधर भी एक आर्क लगा दी, ठीक है। उसके बाद इसको सीधा कर लेते हैं। सीधा करने के बाद इस कंपास को उठा के रखेंगे इधर 120 पे, 120 का हाफ क्योंकि 90 होता है, और इसका रुख बदल देते हैं। तो ये बदल दिया रुख और थोड़ा सा रोटेट करके आ, यहाँ पे एक आर्क लगा लेंगे। तो ये यहाँ पे एक आर्क लग गई, तो ये 90 का एंगल बन गया हमारा। इस कंपास को कर देते हैं यहाँ से रिमूव, लेकर आते हैं स्केल। तो ये आ गया हमारा स्केल। इसको करते हैं थोड़ा सा छोटा, साथ में करते हैं इसको सीधा, और ये हो गया सीधा। और उसके बाद नीचे ला के मैं इसे सेट कर लेता हूँ। तो ये स्केल सेट हो गया। सेट होने के बाद डॉटेड लाइन से एक लंबी लाइन लगा देंगे क्योंकि ये हेल्पिंग एंगल है, इसकी मदद से बनाएंगे हम सेवेंटी फाइव का एंगल। और उसके बाद इस स्केल को भी हटा देंगे। स्केल को हटाने के बाद हमें दोबारा से कंपास चाहिए होगी, तो ये आ गई हमारी कंपास। और अब जो है इसको थोड़ा सा खोल लेंगे अंदाजे से, आ, इतना खोल लेते हैं और उसके बाद लॉक कर दीजिए इसे अच्छी तरह टाइट कर, टाइट से। और फिर 90 और 60 के दरमियान, तो ये 90 का एंगल है, इस, इसको नॉक, सॉरी गलत हो गया थोड़ा सा, आ, अब 90 के एंगल पे रखी गई है, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा रोटेट कर लेते हैं और यहाँ पे एक, क्योंकि 90 और 60 के दरमियान में बनेगा तो इधर अंदाजे से एक आर्क लगा देते हैं, हम्म, इतनी लगा देते हैं, ठीक है। और उसके बाद आ, इस कंपास को उठाएंगे, अब रखेंगे 60 पे, आ, तो ये रख दिया 60 पे। थोड़ा सा रोटेट कर लेते हैं इसको, आ, या ऐसे ही लगा दूं, ऐसे ही लगा देता हूँ, आप लोगों को समझ तो आ रही है। 60 के एंगल पे रखने के बाद ऐसे लगा देंगे। तो ये अब जो एंगल बना है इसको हम कर देते हैं रिमूव कंपास को, तो ये हो गई रिमूव। और अब जो यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर देते हैं स्केल की मदद से, तो ये 75 डिग्री का एंगल बना है। तो ये थोड़ा सा छोटा हुआ, ये थोड़ा सा ऐसे किया और यहाँ पे मैं इसको सेट कर लेता हूँ। तो ये स्केल मैंने सेट कर लिया। सेट करने के बाद एक रे जो है इस तरह से सीधी आप ड्रॉ कर दो, ठीक है। और ये ड्रॉ हो गई और उसके बाद स्केल को आप हटा दीजिए। और अब ये जो एंगल बना है ये 75 का बन गया। तो एक तरफ एंगल बना लिया। अब आप पॉइंट बी की तरफ चलते हैं। पॉइंट बी पे 45 डिग्री का एंगल बनाना है, तो दोबारा से कंपास लेते हैं। तो आ, ये आ गई कंपास और इसको आ, थोड़ा सा मुनासिब हद तक खोलते हैं। खोलने के बाद इसको रखते हैं पॉइंट बी पर। उसके बाद एक आर्क लगा देते हैं। तो यहाँ पे ये लगा दी मैंने आर्क।
आर्क लगाने के बाद आ, अब हम क्या करेंगे, आ, इसको रखेंगे इधर, और इधर रखने के बाद क्योंकि 90 का एंगल बनाना है, इसको करते हैं थोड़ा सा रोटेट। यस, अभी पूरा लाइन पे, आ, यस अब ठीक है, अब ठीक है। और इसको थोड़ा सा यहाँ पे करके एक आर्क लगा देते हैं, तो ये हमारा बन गया 60 का एंगल। आ, इसी को उठा के फिर दोबारा रखेंगे 60 पर, इसको करेंगे थोड़ा सा रोटेट और यहाँ पे लगाएंगे एक और आर्क। ये हो गया 120, और साथ में से थोड़ा पीछे करके इधर भी एक आर्क लगा लेते हैं ताकि 90 का बन सके। तो ये इधर आर्क आ गई, इसको उठा के रखेंगे इधर। रखने के बाद इसको थोड़ा सा रोटेट करते हैं, बल्कि ऐसे ही लगा लेते हैं। आ, यहाँ पे यूँ करने के बाद एक आर्क लगा लेंगे इधर। तो ये हमारे पास 90 का एंगल बन गया। इस कंपास को हटा लेते हैं, तो ये गई हट। उसके बाद चाहिए हमें स्केल, तो ये आ गया स्केल। इसको करते हैं थोड़ा सा छोटा और साथ में करते हैं सीधा, और इसके बाद उठा के इसको रखता हूँ इधर, इसको सेट कर लेता हूँ मैं। तो ये हो गया स्केल सेट। इसके बाद एक डॉटेड लाइन जो है इधर भी लगा दो, क्योंकि ये भी आ, मददगार जाविया या फिर हेल्पिंग एंगल है। इसके बाद अब हम क्या करेंगे, इसको कर देते हैं रिमूव। अब हम क्या करेंगे, ये 90 का पॉइंट है, ये 0 का पॉइंट है, इन दोनों का हाफ करेंगे तो इधर कहीं 45 का बन जाएगा। तो दोबारा से कंपास चाहिए होगी, तो ये दोबारा से कंपास हाजिर है, और इसको थोड़ा सा अपनी मर्ज़ी से खोल लो। एक बार खोलने के बाद अच्छे से लॉक कर लो और इसका रुख बदल लेते हैं, क्योंकि इस साइड पे एंगल बनाना है। तो इसको रखेंगे हम इधर, ठीक है, 90 के पॉइंट पे, क्योंकि 90 का एंगल है। अब एक आर्क लगा देंगे, आ, तो ये मेरे ख्याल नहीं 60 ये है, तो आर्क I think लगानी चाहिए। तो अब एक आर्क लगा देंगे, ये हो गई हमारी आर्क, ठीक है, और थोड़ी सी बड़ी लगा लेते हैं। उसके बाद इसको उठा के रखेंगे ज़ीरो पे, तो ये आ गया हमारा ज़ीरो। और इसके बाद दोबारा एक आर्क लगाएंगे तो ये एक और आर्क आ गया, ठीक है। एक्स्ट्रा आप रेजर से मिटा दीजिएगा। अब जो एंगल बना इस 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 कंपास को हटा देते हैं, वो 45 का बना। क्यों? क्योंकि प्रकार को एक बार ज़ीरो और एक बार 90 पे रख के मैंने ये पॉइंट हासिल किया है, तो ये मिडल पॉइंट ही होगा। अब हमें स्केल चाहिए, तो ये आ गया स्केल। इस स्केल को करेंगे थोड़ा सा छोटा और करेंगे थोड़ा सा नीचे, और इसको करते हैं रोटेट। रोटेट करने के बाद इसको लेकर आता हूँ इधर, इसको मैं सेट कर लेता हूँ। यस, तो स्केल सेट हो गया। सेट होने के बाद इधर एक रे ड्रॉ कर देंगे जो कि इसको क्रॉस करती हुई जाएगी, और ये रे जो है ये बनेगी हमारे पास 45 डिग्री की। तो इसको यहाँ पे हटा देते हैं। तो इधर लिख देता हूँ 45, इधर लिख देता हूँ 75, इधर लिख देता हूँ पॉइंट सी, और इस तरह से ये हासिल हो गई। तो लिख देता हूँ पॉइंट्स और मेजरमेंट्स। तो ये लिख दिया मैंने पॉइंट सी और ये मेजरमेंट्स लिख दी 75 डिग्री का, 45 डिग्री का। तो रिक्वायर्ड ट्रायंगल कौन सी बनी एक बार हाईलाइट करके दिखा दूं तो आ, एक सॉरी यहाँ पे थोड़ा सा सही करने की कोशिश करता हूँ, सिर्फ समझाने के point of point of view से। एक ये ये वाली और एक ये वाली, ये तीनों मिलके जो है 75 डिग्री का एंगल, सॉरी, रिक्वायर्ड ट्रायंगल बना रही है। तो I hope ये क्वेश्चन भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा, आसान सा था। तो इस तरह से पहला क्वेश्चन खत्म हुआ। इस क्वेश्चन का अब रिटन वर्क रह गया, तो चलिए उसको भी देख लेते हैं और उसको भी लिख लेते हैं। तो रिटन डेटा लिखने के लिए सबसे पहले आपने हेडिंग डाली गिवन की। गिवन के अंदर वही आपको जो दिया गया था, एक साइड दी गई थी ए बी, वो लिख दिया। आ, दो एंगल्स दिए गए, आ, गए थे, एंगल ए एंगल बी, वो आपने मेंशन कर दिया। इनके आगे इज इक्वल टू डाल के आप एंगल भी लिख दोगे तब भी ठीक रहेगा। मेरे पास जगह कम थी तो इसलिए ऐसे लिख दिया, ऐसे भी ठीक रहेगा, चेक करने के ऊपर डिपेंड करता है। रिक्वायर्ड के अंदर जो है आप क्या लिखेंगे, जो चीज़ आपने मालूम करनी है, क्या मालूम करनी है, to construct triangle A B C using given data, यानी जो डेटा दिया गया उसके मुताबिक आपने उसको इस्तेमाल करते हुए ट्रायंगल ए बी सी बनानी है। और कंस्ट्रक्शन में तमाम स्टेप्स लिखते हैं। पहला स्टेप आपने लाइन सेगमेंट ए बी 3.6 सेंटीमीटर का बनाया तो वो लिख दिया। उसके बाद आपने पॉइंट ए पर 75 डिग्री का एंगल बनाया था तो वो आपने मेंशन कर दिया। लाइन सेगमेंट ए बी के बी एंड पे जो है आपने 45 डिग्री का एंगल बनाया तो वो मेंशन कर दिया। उसके बाद दोनों टर्मिनल साइड्स जिस जगह पे मिली उसको सी का नाम दे दिया था वो आपने मेंशन कर दिया। और फाइनली इस तरह से आपने रिक्वायर्ड जो ट्रायंगल थी उसे हासिल कर लिया। तो I hope तमाम क्वेश्चंस आप लोगों को पहले पार्ट के समझ में आ गए होंगे। तो काफ़ी इंतज़ार करना पड़ा आपको इस वीडियो आ, का, इसके लिए माज़रत है। एक्चुअली एक डेढ़ हफ्ता लग गया आ, सारी चीज़ों को अरेंज करते हुए, और कोशिश तो मैंने की थी जल्दी हो, लेकिन आ, मेरा भी एक असूल है कि मैं इत्मीनान से, सुकून से और अच्छे से ध्यान से एक ही बार काम करता हूँ, ताकि बाद में अपलोड करने के बाद पछतावा ना हो कि मैंने इसको और बेहतर किया होता तो ज़्यादा अच्छा रहता। तो इन यानी अगेन से माज़रत है आप लोगों से। और इसके अलावा लास्ट में ये कि आपने वीडियो को यहाँ तक देखी, अगर फिर भी कोई गलती रह गई हो तो उसे आप इग्नोर कर दीजिएगा और अपने टीचर से पूछ लीजिएगा। तो इंशाल्लाह आप लोगों से अगली वीडियो के अंदर मुलाकात होती है, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो है वो नेक्स्ट पार्ट के तमाम लिंक्स मौजूद होंगे, आप वहाँ जाकर भी ढूंढ सकते हो नेक्स्ट पार्ट को। अल्लाह हाफिज़।